नमस्कार दोस्तों स्वाकेत आप सभी का Civil 101 में मेरा नाम है संदीग जानी कैसे हैं आप सभी लोग A very good morning to all of you I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे दोस्तों और काफी सारे दिन हैं आपको rest जो है आपको मिल गया होगा काफी सारे दिन का जो gap था जैसे ही आपका last exam खतम हुआ उसके बाद लगबग 10 से 12 दिन हो चुके हैं हमारे sessions जो हैं वो continuously अभी फिर से आज जो है वो शुरू होने जा रहे हैं दोस्तों ठीक है तो आज से बिलकुल एक नया session है बिलकुल नई starting है सारा course जो है हम बिलकुल नए सिरे से एकदम बिलकुल beginning से शुरू करने वाले हैं कुछ basic बाते मैं आपको शुरू में ही बता दूँगा जो basic से doubt हमारे दिमाग में आते हैं बाद में या कुछ दोस्त जो बाद में इन sessions को देखेंगे उनके लिए मैं पहले से यहां पर कुछ चीज़ें बता देता हूँ आप सभी को आवाज clearly सुनाई दे रही है वीडियो clearly दिखाई दे रही है तो बता दीजिए फिर आगे हम proceed करते हैं देखें दोस्तों यह जो session है पहला question आप सभी के दिमाग में यही होगा खाफी सारे दोस्तों को यही जानना है कि आप अपने अपने जो respective state के अंदर जो exams की तैयारी कर रहे है तो उनके लिए यह sessions helpful रहेंगे या नहीं रहेंगे तो यह sessions जो है वो बिलकुल helpful रहेंगे चाहिए आप अपने state का J exam दे रहे है A exam दे रहे हैं उसके बाद हम just ठीक है बैठे होते हैं physically और mentally जो हमारी presence है जो participation है वो उतना नहीं रहा पाता है इसलिए हम limited time के अंदर कैसे अपने उस concentration वाले time को utilize करें इसके according हम पढ़ेंगे दूसरी बाद दोस्तों जो छोटे-छोटे questions और होते हैं कि sir classes कहां मिलेंगी कैसे मिलेंगी कई बार होता है कि हम कुछ classes miss कर देते हैं कई बार ये भी होता है हमारे साथ कि कुछ classes miss हो गई हैं या हमने late join किया ये session हो सकता है आप लोग बाद में recorded देख रहे हैं कि कुछ दोस्त आप में से ऐसे भी होंगे सब के अंदर use आएगा सिर्फ और सिर्फ practice की बात आजाएगी अगर आपको state PSE देने है अगर आपको SSC जेही देना है तो उसमें आपको कहीं कोई दिक्कत ही नहीं आएगी आप 100% जो भी यहां पर पढ़ रहे हैं सब कुछ cover हो जाएगा अगर आप EAC और gate की तैयारी कर रहे हैं और यहां से पढ़ रहे हैं तो बस आपको questions की जो practice है अपने end पे वो थोड़ी से जादा रखनी पढ़ेगी आपको EAC के gate के जो questions है वो आपको थोड़ी सादा practice करने पढ़ेगे इतना सा difference है बाखी content जो है यह class ही नहीं लेते हैं यह सोचके किया रहे हैं यह तो gate EAC की class है ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों civil engineering है सभी के अंदर application जो है इसका आने वाल है सिर्फ और सिर्फ questions का जो pattern है यह कह लिजिए कि gate के अंदर थोड़े से ज़ादा conceptual आ जाएंगे थोड़ा level जादा आ जाएगा आँपर EAC के अंदर जो है आपको vast syllabus थोड़ा सा मिलता है लेकिन यह सब कुछ पढ़ रहे हैं आप तो सारी चीज़ें आपकी cover हो रही है state के लिए आप बात करेंगे SSC के लिए बात करेंगे तो कहीं कुछ भी miss नहीं होगा और ऐसे भी नहीं है कि लंबी-लंबी classes जो आप चलती जाएंगी कई-कई महीनों तक एक subject चल रहा ऐसा नहीं होगा limited time के अंदर जो है आपकी सारी चीज़ें cover होने वाली है एक चीज़ और देखिए आप observe करिए यहाँ पर कि civil engineering यहाँ पर commonly लिग दिया तो cement आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा यहाँ पर रहेगा दूस्तो class का number यहाँ पर क्या रहेगा class का number रहेगा यह subject का नहीं होगा यह last तक जब तक यह session चलेंगे जब तक civil engineering complete होगी तब तक यह session रहेंगे तो आपको इसमें confused नहीं होना है कि यह इस subject का class number 1, 2, 3, 4 है या फिर जो series है तो यह बिल्कुल starting से है ताकि आप relate कर पाएंगी हाँ कौन सी class कब होई उसके बाद कौन सी होई थी उसके बाद कौन सी होई थी कई बार सिर्फ subject wise होता है तो confusion हो जाती है कि कितने session रहे होंगे उसके 10 session है 12 session है subject के तो अगर series में होगा तो आपको पता रहेगा कि starting से लेके last तक जो है आपके कितने classes हो चुके हैं और साथ ही साथ में इसका फाइदा ये भी होगा दोस्तों कि अगर कभी मैं गडबड़ कर देता हूं कोई session जो है वो miss हो जाता है कही बार playlist में add नहीं हो पाते हैं वो तो आप लोग याद करवा सकते हैं कि हाँ ये session जो है वो updated अभी तक playlist के अंदर नहीं है ठीक है चली तो शुरू करते हैं दोस्तों और एक basic सी चीज मैं आपको यहाँ पर यही बोलूँगा जो भी subject पढ़ रहे हैं theoretical पढ़ रहे हैं चाहे हम numerical पढ़ रहे हैं आपको शुरू से बस पढ़ते हुए जाना है ठीक है जादा कुछ सोचना नहीं है क्योंकि जादा दिमाग अपने पास है भी नहीं ना मेरे पास है ना आपके पास है जितना limited है उसी को use करना है उसी से best जो है अपने को देना है तो उसके लिए जरूरत पढ़ेगी अपने को थोड़ी सी exercise करने की थोड़ी सी मैनत करने की तो वो जो मैनत है हमें शुरू से करनी है starting से day one से करनी है आपको भी बता है अगर आप कोई exercise करते हैं कोई sports खेलते हैं कुछ भी आप करते हैं तो एक दिन में result नहीं आता है starting से दीरे दीरे थोड़ी थोड़ी चीज़े add up करनी होती हैं आपको same तरीके से आप ये मान के चलीजेगा कि आपको जो भी exam है for example आपका exam है 100 marks का technical exam की अगर मैं बात करूँ civil engineering की आपका marks 100 marks का आपका exam है तो उस 100 marks को आप 100 kg weight के बरावर मानो एक दिन में क्या कभी आप 100 kg weight उठा सकते हैं एक दिन में क्या कभी 100 kg weight आप उठा सकते हैं ऐसा possible नहीं है तो आपको क्या करना होगा दे बाइ डे अपनी capacity जो है वो increase करनी है दे बाइ डे आपको क्या करना है अपनी capacity increase करनी है आज 1 kg फिर कल्फ 2 kg फिर 3 फिर 4 and so on तो ऐसे ही imagine करके चलना है कि पढ़ाई जो हमारी है वो day by day उसके अंदर addition कुछ न कुछ होना चाहिए चलिए आगे बढ़ते हैं शुरू करते हैं दूस्तो आज के हमारे session को और कुछ और चीजे में आपको बता देता हूँ कि जो भी हम पढ़ेंगे सारा कुछ YouTube के उपर आपको मिल जाएगा daily 9 बजे class होगी Monday to Friday Monday to Friday morning में 9 बजे 9 a.m. Monday to Friday आपके जो session है वो होंगे YouTube के उपर ही Civil 101 के उपर ही तो किसी से पूछने की जरूरत नहीं है कब class होगी कहाँ पर class होगी ये जो session चलेंगे Monday to Friday 9 a.m. Civil 101 के उपर Wi-Fi study channel जो हम आ रहा है उसके उपर कुछ special sessions होगे या आप यह कह लिजिए कि कभी कोई test हो गया कोई topic related कोई special class होगी तो वो ऐसे sessions हम Wi-Fi study पर भी करेंगे Saturday Sunday को या weekdays में भी होगे तो आपको advance में बताया जाएगा उसके लिए कि कभ वो sessions होने बाले हैं Monday to Friday daily आठ बजे रात को हम practice session रखेंगे जो चीज़े हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं सुबह की class में पढ़ रहे हैं आज सिमेंट पढ़ लेंगे तो आज शाम को आठ बजे सिमेंट के जो भी objective questions बनते हैं जैसे भी objective questions बनते हैं वो सारे हम पढ़ने वाले हैं ठीक है तो ये बात आपको याद में रखनी है शाम को आठ बजे anacademy की special class पे इसके लिए आपको कोई subscription की ज़रूरत नहीं पड़ेगी सिम्पल आपको जाना है anacademy के उपर और वहाँ पे संदीब जानी मेरी profile सर्च कर लीजेगा अगर आप वो class देखने के लिए आप से कोई invite code पूछा जाता है तो वो आप यूज कर सकते हैं संदीब डबल वन यही subscription के लिए आप यूज कर सकते हैं एक problem आती है दूस्तो प्रैक्टिस के लिए प्रैक्टिस की बात करें अगर particularly time management की हम बात करें और अपनी गलतियां जो है वो निकालने की अगर हम बात करें क्योंकि exam के अंदर जो दिक्कत आती है technical content हम पढ़ सारा लेंगे लेकिन accuracy की और time management की बहुत दिक्कत आ जाती है last में जाके तो उस पे हम शुरू से ही work करेंगे अभी तो कई बार यह होता है हम आपको बोल देते हैं कि आप test series जोइन कर लो आप test series पढ़ो यार maximum से maximum test दो तो वो हम starting से ही शुरू कर लेंगे अभी से हम test जो है हर week आपका test हो गई होगा हाँ यह बात है किसी test को हम special class की form में कर लेंगे किसी को हम हो सकता है YouTube session में करें किसी को जो आपको quiz की format में या जो app के उपर ही आपको पूरा complete test मिलेगा उसमें करेंगे कोशिश यह रेगी दोस्तों हमेशा कि आपको पूरा का पूरा 100 questions का एक set जो है वो मिले और पूरा app के उपर मिले जिसमें आप attempt करें पहले बाद में हम उसका solution जो है वो हम देख लेंगे ठीक है ठीक है हाँ बात करेंगे सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे तो topics की बात करें building materials के अंदर तो आपको topics जो है वो cement, lime, mortar, concrete, admixtures, timber, brick, paint और कुछ और additional building materials है उनके बारे में पढ़ना है जिसमें से सबसे ज़्यादा important अगर मैं बात करूँ जिनसे question आता ही आता है वो है आपका cement, cement से related question आएगा ही आएगा exam में आपको देखने को मिलता ही मिलता है उसके बाद concrete की अगर हम बात करें तो concrete से related question आएगा ही आएगा most important ये दो तो ही है then comes timber और bricks, इनसे related question जो है वो पूछे जाते ही जाते है ये तो वो topics हैं जो बहुत important है lime in general आपसे बहुत सारी जगान जो है lime use आता है तो इनसे related questions आपसे पूछते ही पूछते है बागी topics भी important है लेकिन ये most important है इन में से question आएगा ही आएगा तो इनको आपको नहीं छोड़ना है किसी भी हालत में कुछ भी इन में से नहीं छोड़ना है building material इमानदारी वाली मैं बात करूँ तो थोड़ा सा theoretical subject है है आसान बहुत आसान है और अब तक अगर इतिहास को उठाएं तो आप कोई भी JEE exam अगर देख लीजिए state के जो exam है उनमें सबसे जादा जो सवाल पूछे जाते हैं वो building material से पूछे गए हैं आब तक अब बैटन थोड़ा थोड़ा चेंज हो रहा है कि हर subject को टच कर रहे हैं जो भी departments हैं अगर आप SSC की बात करें अगर आप UPSC की बात करें engineering services की तो लगबग लगबग हर topic जो है हर subject से related questions जो है वो पूछे जा रहे हैं लेकिन इसका मतलब यह तो नहीं है कि इसका weightage कम हो गय है पहले से कम हुआ है लेकिन है तो अभी भी majorities के अंदर तो यह रहे गई रहेगा तो थोड़ा theoretical है याद करना पड़ेगा याद करना है तो दो चीजें होंगी आपके पास subject के अंदर एक होगी कहानिया filler material जिसको हम बोलते हैं बस समझने के लिए यूज होता है दूसरा data जो हमें याद करना है जो चीजें हैं जो facts हैं यागर कोई test है उसकी properties है अगर तो वो आपको याद करनी है तो वो हम class में ही याद करके चलेंगे एक बार याद करेंगे class में एक बार आप class खतम होने के बाद एक गंटे दो गंटे जब भी आप थोड़ा सा free हो जाए तब ए यह important है यहां से सवाल पूछता है उन्हों points पे focus करना है शाम को जो हमारी practice वाली class होगी उसमें आपकी इस topic की पूरी की पूरी practice भी हो जाएगी questions भी आपके उसके अंदर हो जाएं क्योंकि वहाँ पर पोल रहेगा आप participate कर सकते हैं जब इतना हो जाए next day जब आप फिर से class के अंदर आएं तो आज का topic तो आज complete ही हो जाएगा लेकिन अगर कोई related topic हो आज का topic कल भी चल रहा है परसों भी चल रहा है तो उसको आप revise करेंगे class start होने से पहले आप revise करेंगे 9 बजे का time इसलिए रखा गया है 6 बजे 7 बजे तक solo फिर उठके बाद उठ जाओ थोड़ा तो दोस्तों आपने देखा होगा day to day life के अंदर हम roads देखते हैं जो concrete से बनी हुई होती है उनके अंदर definitely cement जो है उसका use होगा है बात कर रहे हैं cement जो है आपको क्या importance है कहां कहां आपको देखने को मिलती है फिर उसके बाद बात करें अगर आप bridges की बात करते हैं अगर आप पर concreting हो रखी है जहां पर आपने reinforcement भी यूज़ कर रहा है steel का use कर रहा है prefabricated work हो सकता है पहले से जो ready made blocks वो यूज़ हो सकते हैं उनसे जो construction होता है तो इन सब के अंदर आप देखते हैं cement जो है अगर cement को हटा दीजिए अगर आप cement को हटा दो इन सारे structures में से cement को हटा दो तो क्या बचेगा कुछ भी नहीं बचेगा cement जो है वो क्या कर रहा है bind करने का काम कर रहा है cement सारी चीज़ें जो अगर concrete है आपके पास तो concrete के अंदर aggregate होगा fine aggregate होगा sand होगी जो आपके पास water होगा और अगर कोई और admixtures add कर रहे हैं तो उन सारी चीज़ों को cement क्या कर रहा ह bind कर रहा है तो cement जो है वो क्या है binding material है इन जर्नल अगर हमसे पूछा जाए what is cement तो binding material है bind कर रहा है अलग-अलग ingredient को और उसके बाद वो क्या हो जाता है set हो जाता है hard हो जाता है और उसके बाद उसमें आ जाती है strength हाने के कारण क्या होगा उपर से उसके उपर कोई भी load अग दर या bridges के अंदर आपने देखा होगा जो भी skyscrapers होते हैं बड़े-बड़े towers है वह पॉसिबल ही नहीं है construct हो पाना अगर cement ना हो ठीक है पुराने दमाने के अगर हम बात करें या शुरू-शुरू में जब भी बात आती है civil engineering की road construction की या फिर construction infrastructure की बात आती है तो Romans की हम ब बढ़ाई जाए उसकी कैसे उसकी strength जो है वो बढ़ाई जाए उस पर काम किया गया research की गई और धीरे-धीरे हम जो आज modern हम cement use कर रहे है वहां तक हम पहुंचे ठीक है तो during any type of construction cement का role जो है वो starting से बहुत जादा important रहता है आप यह देख सकते हैं चाहे वो कहीं पे हो चाहे आप dams की बात कर लीजिए बड़े-बड़े massive structures हैं जहाँ पर water भी रहेगा उनको support करना है उसको रोकना है तो वहां पे भी use होता है चाहे आप ports की बात कर लीजिए वहां पे use हो रहा है तो cement के बिना कोई भी structure जो है अगर हम बात करें आज के time में जो भी heavy structures है जिनके उपर binding property हो तो cement in general अब देखो दोस्तों बहुत सारी filler material चलेंगे आपको यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें दिखाई देंगी theoretical subject को पढ़ने का तरीका यह है आप जो सरेल भाशा में जो चीज़ें समझ में आती है वो समझ लीजिए यह आपके बाद के revision के लिए है कि बाद में आप अपने घर पे बैठे हैं, office में बैठे हैं, school में जहां भी आप बैठे हैं वहाँ पे उसको थोड़ा सा जोर जोर से बोल के आप पढ़ लीजिए if possible ठीक है तो आपको instantly class के अंदर ही याद हो जाएगा ठीक है तो बहार आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी cement होता का है एक ऐसा binding material है जो अपने साथ अलग-अलग ingredients है उनको bind करेगा आगे बढ़ते हैं दोस्तों तो cement जो है function is to bind the sand, coarse aggregate और जो particles है, fine aggregate उन सबको साथ में bind करने का काम कर रहा है simple सा objective सवाल आपसे पूछ सकता है कि जो cement है उसको सबसे पहले किसने form किया, पहले lime यूज होता था, lime के अंदर फिर कुछ और जो properties उसकी enhance करते गए, उसमें कुछ और चीज़ें add करते गए और finally हम आ गए किसके उपर, cement के उपर या जो portland cement UK के अंदर एक जगा है portland वहाँ पर ये पहली बार इसको बनाया गया, उसी के उपर इसका नाम रख दिया portland cement के अगर हम बात करें, या एक वहाँ पर stone है, portland के जो आप है, वहाँ पर एक stone है, उससे related इसकी properties थी, तो उसका, जो portland cement इसका हमने नाम रखा, जोसेफ एसपीडीन, जोसेफ एसपीडीन पहला objective सवाल यहाँ से शुरू हो जाता है, उन्होंने सबसे पहले portland cement जो है, उसको फॉर्म किया, तो जोसेफ एसपीडीन आपको याद रखना है, पहला objective सवाल यहाँ से शुरू हो जाता है, जोसेफ एसपीडीन was the first one to introduce portland cement in 1824, 1824 और lime से ही बनाया, obvious सी बात है, पहले हम lime ingredients को add किया, और उसकी properties जो है, और बहतर कर दी गई, तो जोसेफ एसपीडीन ने सबसे पहले portland cement से हमें introduce करवाया, उसके बारे में हमें बताया, cement in general अगर हम बात करें, तो cement जो है, वो दो तरीके के component इसकेंदर present होते हैं, एक clay वाले जिसे कहते हैं, एक होते हैं, calcium वाले या इंदर form होती है, अब cement से related questions क्या क्या पूछते हैं, cement जो है, उसके ingredients क्या होते हैं, इनके बारे में पूछते हैं, cement के इंदर, cement को बनाने लिए, क्या के ingredients हैं, उनको हम add कर रहे हैं, और उसके बाद पहला सवाल यहां से आगया, ingredient क्या add कर रहे हैं, उसके बाद उसको burn किया जाता है, उसको burn करते हैं, पहले preheating temperature करते हैं, फिर temperature बहुत जादा rise कर देते हैं, तो उसके बाद क्या होता है, iron oxide जो present होता है, वो क्या करेगा, बाकी सारे ingredients को कम temperature पर भी fuse करवाएगा, आपस में mix करवाएगा, वो mix करवाने के बाद उसके क्या बन जाएंगे, छोटे बोल देते हैं हम उनको, वो जो clinkers बन जाते हैं, फिर उसके बाद वहाँ से question शुरू होता है, कि वो जो cement है, वो properly burnt अगर cement है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, वो bogus compound की बात करते हैं, जो clinkers होते हैं, उनकी properties जब हम पढ़ते हैं, तो वो आते हैं कि इसमें bogus compound में, तो फिर वो clinkers जब water के साथ, या clinkers को जब हमने finally grind कर दिया, उनको piece लिया अच्छे से clinkers को, पहले हमने cement के सारे ingredient अड़ किये, ठीक है, clay वाले और जो आपके calcium वाले थे, या फिर ये collagen ये lime वाले जो थे, उनको साथ में mix किया, फिर उसके बाद उसको heat किया, heat करने के बाद clinkers ब पूछे जाते हैं, उसके बाद बात करें, तो test आ जाते हैं, cement के उन test related आपसे सवाल पूछे जाते हैं, कि cement के उपर कौन-कौन से हम test करते हैं, types of cement के उपर आपसे question जो है, वो पूछे जाते हैं, तो जल्दी से शुरू करते हैं, पहले सवाल जो आपके शुरू होते हैं, वो होते हैं constituent of cement से क्योंकि हमने पढ़ा, सबसे पहले starting में हमने पढ़ लिया कि lime जो है lime से हम cement बनाना शुरू कर रहे है argilatious और calcerious argilatious यानि कि clay containing और calcium containing जो substances है उनसे हम cement बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले आ जाता है आपके पास lime जो कि binding material, cement के अंदर binding का काम, जोडने का काम favicol का काम कौन कर रहा है वो कर रहा है, lime कर रहा है calcium oxide, CAO जिसे हम बोलते है calcium carbonate, CACO3 को जब हम heat कर दे हैं calcium carbonate, CACO3 को जब हम red hot heat कर देते हैं तो calcium oxide हमें मिलता है यहाँ पर तो यह जो calcium oxide है lime जो है, यह present रहता है 62 से लेके 65% majority में यही present रहेगा obvious ही बात है, cement का काम है binding के लिए कौन responsible है, lime तो lime से आप याद रख सकते हैं binding है, सबसे ज़ादा यह present रहेगा 62 से लेके 65% तक, उसके बाद आता है 17 से 25% आता है, silica, फिर उसके बाद clay वाले components की बात करते हैं तो silica 17 से लेके 25% आता है, और उसके बाद alumina आ जाता है 328, इनहीं को मिलाके हम बोल देते हैं कि यह तीन जो हैं, यह क्या है, major constituents of cement हैं, यह तीन क्या है major constituents यह आपको दिखा ही नहीं दे रहा होगा है न यह क्या है major constituent lime, silica और alumina जो आपके हैं यह major constituent है major constituent, सबसे ज़्यादा quantity में जो present है lime, silica और alumina उसके बाद आ जाता है, gypsum gypsum की बात करें, retarder होता है, आपको पता है या नहीं पता है, तो अभी हम इन सब को पढ़ेंगे, इनका use क्या है, 3-4% तक gypsum present रहता है, उसके बाद iron oxide रहता है 3-4% के बीच में, and then comes magnesia 1-3%, sulfur रहता है 1-3% के बीच में, फिर आ जाते हैं, alkalis आ जाती है alkalis जो हैं, वो 1% से कम-कम या यह कह दीजिए, 0.2 से लेके 1% ठीक है, जल्दी से इसको read करिए तीन बार सब लोग इसको बोलेंगे lime, silica, alumina, gypsum iron oxide, magnesia, sulfur, alkalis lime, silica, alumina, gypsum iron oxide, magnesia, sulfur, alkalis तीन बार बोलेंगे सब लोग lime, silica, alumina, gypsum iron oxide, magnesia, sulfur, alkalis lime, silica, alumina, gypsum iron oxide, magnesia, sulfur, alkalis lime present है 62-65%, silica present है 17-25%, alumina present है 3-8%, gypsum present है 3-4, 3-4, फिर उसके बाद magnesia 1-3, sulfur 1-3, 0.2 से लेके 0.1, जल्दी से याद करिए जब याद हो जाए तो बता दीजेगा, और अगर दिखाई नहीं दे रहा है तो I hope अभी थोड़ा बेटर दिख रहा होगा आपको clear PDF आपको class के बाद एक Google Drive link बना लोगा मैं ठीक है, PDF के लिए क्लास के बाद एक Google Drive link बना लेंगे उस Google Drive link को जो भी आपकी class होगी उसके comment के अंदर या description के अंदर आपको वो मिल जाएगा उसी same folder पे आपको सारी PDFs भी मिल जाएगी दूसरा तरीका टेलिग्राम, टेलिग्राम के उपर आपको जो भी class शुडू होती है उस class से पहले या class से related कोई भी important post होता है वो भी मैं वहाँ पर डालता हूँ, तो आप चाहे तो टेलिग्राम वहाँ पर active रह सकते हैं तो बहुत बैतर रहेगा, जो भी class से related information होगी वो instantly आपको वहाँ पर मिलेगी कोई भी important notification आएगा वो आपको वहाँ पर मिल जाएगा तो वहाँ भी आप रह सकते हैं, यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा चली, तो यह याद हो गया होगा यहोप सबको, सबसे जादा quantity में major constituent जो सबसे जादा जो आपसे पूछा ही पूछा जाता है, सवाल वो इन से related है कितने ही सवाल न जाना इन topic से related, इस एक चार्ट से related questions जो हैं आपसे पूछे गए हैं तो major constituent, lime, silica, alumina यह तीन रहते हैं उसके बाद बात करें दोस्तो, lime की बात करें, तो lime पहली चीज़ तो आपको पता है major quantity में है, major quantity में है, तो सबसे जादा यह क्या करेगा, bulk जो है वो भी यह provide कर रहा है lime के current जो है, वो strength उसके अंदर impart होगी साथ ही साथ में major quantity में यह present है, तो यह क्या करेगा, volume भी provide कर रहा है यहां पर soundness यह provide कर रहा है, lime देखो दोस्तों अगर जादा हो जाता है, तो जादा होने के करण क्या हो जाता है, lime जब cement को burn किया जाएगा और lime बहुत जादा है उसके अंदर, तो क्या होगा, वो lime जो है, वो free lime की form में रह जाएगा या जो cement के clinkers जो form होंगे, clinkers जो है, जो छोटे-छोटे particle cement के जो form होंगे, उन clinkers के अंदर free lime रहेगा और free lime जो है वो आपको पता है free lime या calcium oxide की अगर मैं बात करूँ तो CAO जो है उसको जैसे ही कहीं पर पानी मिल गया तो वो क्या कर देगा calcium hydroxide बना देगा calcium hydroxide जो है वो क्या करेगा volume उसका भढ़ जाता है volume जादा हो जाता है free lime के comparison में और फिर वो expand करने की कोशिश करेगा expand करेगा तो वो है तो हमारी cement के अंदर ही तो वो उसको volume changes ला देगा उसमें disintegrate कर देगा unsoundness create कर देगा तो lime जो है वो अगर required quantity 62 से लेके 65% इससे जादा हो जाएगा तो unsoundness create कर देगा अगर कम हो जाएगा तो strength यही impart कर रहा था strength जो है वो reduce हो जाएगी access में होगा तो it becomes difficult to combine with other compounds और वो free lime की form में present रहेगा उसके बाद बात आएगी दोस्तों silica की as for silica as for strength silica भी क्या करता है cement को strength provide करता है silica जो है वो cement को strength provide करता है कम रहेगा तो strength जो है वो reduce हो जाएगी access रहेगा तो strength तो बढ़ जाएगी लेकिन setting time भी बढ़ा देता है access हो जाएगा तो वो setting time को बढ़ा देता है strength तो चलो ठीक है बढ़ाएगा बढ़ाएगा clear आगे बढ़े next आता है हमारे पास alumina alumina क्या करता है quick setting property provide करता है alumina क्या करता है quick setting property जल्दी से जल्दी set हो जाता है वो जल्दी से जल्दी क्या हो जाएगा hard हो जाएगा quick setting property जो provide की जाती है वो किसके द्वारा provide की जाती है alumina के द्वारा provide की जाती है alumina एक और काम करता है ये क्या करेगा जो clinkers form होते हैं, जब cement के ये सारे ingredients जिनको पढ़ रहे हैं, जब इनको mix करके burn किया जाएगा, तो उसका जो temperature है, उसको क्या कर देता है, reduce कर देता है, it reduces the clinkering temperature, clinkering temperature जो है, उसको reduce करने में मदद करेगा, जिससे की कम temperature पर clinkers form हो रहे हैं, या cement जो है, वो form हो रही है, 3-8% त कर्देता है, उसके बाद आता हैं, जिपसम, जिपसम आप सभी को पता है, एक retarder का काम करता है। यईनिकि ये setting time को बढ़ादेता है, calcium sulphate होता है, gypsum calcium sulphate की form में ये present रहता है, और ये retarder का काम करता हैं दोस्तो, इस से आप setting time को बढ़ादेता है, इस से आप क्या करदेते है setting time को बढ़ा देते हैं, साथ साथ में जो questions पूछे जाएंगे gypsum इसको हम कहते हैं retard कर देना किसी भी process को क्या कर देना धीरे कर देना, आप कहते हैं गाड़ी चला रहे है accelerate करते हैं, मतलब आप अपनी speed velocity उसको बढ़ा रहे हैं, अगर आप गाड़ी को रोक रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं retardation कर रहे हैं, या retard कर रहे हैं तो धीरे कर देना किसी process को तो process को धीरे कर देना, मतलब उसका time बढ़ा देना, तो it is it increases the setting time जो cement होती है, शुरू में जब आपने जैसे ही उसमें water डाला, तो वो क्या होगी प्लास्टिसिटी लूज करना शुरू कर देती है तो उस time को हम कहते है initial setting time, उस time को ये क्या कर देता है बढ़ा देता है, जिपसम वो time देरी से आता है, उसके बाद आता है दोस्तो iron oxide, iron oxide आपको पता है strength impart करता है साथी साथ में color भी impart करता है iron oxide जो है, वो क्या करेगा color impart करेगा, कैसा reddish brown जो color है, वो iron oxide की बज़े से आता है साथी साथ में iron oxide क्या करेगा जो अलग-अलग ingredients है उनका fusion करवाने में उनको mix करवाने में जो आपके पास lime है, silika है, alumina है बाकि जो ingredients है उन सब को fuse करवाने में आपस में mix करवाने में मदद करेगा iron oxide आपका उसके बाद आजाता है, magnesia दोस्तो, magnesia भी क्या करेगा ये soundness प्रोवाइड करता है, volume जो है वो sound रहे, उसके अंदर ये मदद करता है, अगर जादा हो जाएगा तो unsound कर देगा, unsound मतलब volume changes जो है, उसके जादा आ जाएंगे, impart strength and color to the cement, strength impart करेगा, yellow strength जो है इसके थुरू आता है, अगर जादा होगा, तो it makes the cement unsound, volume changes उसके अंदर आ जाएंगे, अगर magnesia जादा present होगा, तो lime magnesia और sulfur, ये तीन जो हैं, ये अगर access में हो जाएंगे required quantity से जादा में हो जाएंगे तो cement को unsound कर देते हैं unsound करने का मतलब उनमें volume changes आएंगे cement में, उस cement के अंदर, अगर ये required quantity से जादा है तो तो उसके लिए हम इसके उपर test करते हैं, उनकी भी हम बात करेंगे, दूस्तों next बात करें तो आपके पास gypsum already we have discussed unsound हो गया, मतलब volume changes आएंगे वहाँ पर, और soundness के लिए responsible मतलब वो उसके volume को maintain करके रख रहा है यहाँ पर, soundness due to lime and magnesia, ये हम पता कर सकते हैं और इसके test जो हैं, आगे जाके बात करेंगे कि lime की वज़े से जो soundness है bleach at layer apparatus से हम पता करते हैं और lime और magnesia दोनों की वज़े से जो है, वो autoclave apparatus से हम पता करते हैं ये भी हम भी थोड़ी से देर में पढ़ने वाले हैं यहाँ पर, लेकिन sulfur की वज़े से जो soundness है, उसको test करने का कोई method हम ते हम पास अभी तक available नहीं है, alkalis की अगर हम बात करनें setting of cement paste, इनके कारण efflorescence आ जाता है, जो आपको white gray spots दिखाई देते हैं, cement के वो किसके कारण आता है, अगर alkalis present है, तो उसके कारण ये आएंगे, white gray spots इसके अंदर present रहेंगे, so alkalis की वज़े से efflorescence होता है, objective में आपसे ये सवाल पूछा जाता है उसके बाद बात करते हैं, दोस्तों ये सारे ingredients है, जो भी cement के ingredients के हमने बात की, आपके पास आया, lime आया, silica आया, alumina आया, iron oxide आया, magnesium आया, आपके पास जिपसम आया, ये सारी चीजें जो हैं, आपने मिला दी उसके बाद, उसको heat किया, heat करने के बाद उसको फिर burn किया, burn करने के बाद clinkers form हो गए, ऐसे कुछ दिखेंगे आपको clinkers, जब clinkers form हो गए हैं, तो clinkers की properties हम पढ़ रहे हैं, हाँ पर clinkers जो हैं जो form हुए हैं, उनको उन क्या करें यहाँ पर bogus compound, जो की जाके क्या करेंगे, water के साथ react करेंगे और उनका hydration होगा, मतलब उसके साथ उसकी reaction होगी, cement clinkers की, तो bogus compound जो हैं उनकी properties, सबसे जादा, देखो, cement थी, cement के ingredients mix किये, उसको burn किया burn करने के बाद, clinkers form हुए, तो अब उनको हम पढ़ रहे हैं, यहाँ पर, उन bogus हुआ, आपके पास चार bogus compounds आते हैं, आपके पास चार bogus compounds आते हैं, tricalcium aluminate, tetracalcium aluminoferite और tricalcium silicate, dicalcium silicate यह चार आते हैं, जिनके अलग-अलग नाम भी आपने सुने होंगे, अगर आपने कोई books देखी हैं, जिनके अंदर questions आपको ऐसे दिखे होंगे, halite से related, felite से related, silite से related, bilite से related, सब कुछ अच्छा चल रहा था, पहले बोग ने इन सब compounds के बारे में पढ़ा, तो अपना नाम दे दिया, उन्होंने bogus compounds, फिर उसके बाद, bleach atelier को नाम bogus का लगा, यह सारे क्या हैं, यह क्या पहलाइट बूल दिया, tricalcium silicate को halite बूल दिया, dicalcium silicate को bilite बूल दिया, तो यह जो नाम है, कहीं न कहीं, state के जो exam है, उन में कहीं पूछे गए हैं, उन से related जो है, आपको directly नाम नहीं दिया, कि tricalcium aluminate नहीं दिया, उन्होंने बूल दिया, selite selite की property क्या होती है, heat of hydration of selite is, सबसे जादा होता है, कम होता है, क्या होता है, तो आप इनके नाम जो है, वो देख लीजिएगा tetra calcium alumino ferrite तो ferrite या ferrous से आप याद रख सकते हैं, यह felite होगा यहाँ पर यह याद करने में किसी को को दिक्कत नहीं आएगे यहाँ पर, tricalcium calcium से related है, tricalcium aluminate है, तो आप इसे selite से याद रख सकते हैं tricalcium silicate, तो यह जब calcium वाला aluminate था, selite है, tricalcium silicate, alite होगा है, यहाँ पर dicalcium silicate, bilite से आप कहेंगे यह आप ऐसे याद रख लीजिए सबसे पहले आया a, फिराया b, तो a जो है, यहनि कि सबसे पहले initial strength कौन प्रोबाइड करता है, tricalcium silicate, तो alite से याद रख सकते हैं final strength कौन प्रोबाइड करता है, diicalcium silicate, तो b से याद रख सकते हैं, a, b से आप ऐसे याद रख लीजिए, कि initial स्टेंथ कौन प्रोवाइड करेगा ट्राइकल्शियम सिलिकेट तो ए और बी इनके थुरू आप याद रख सकते हैं सी ट्राइकल्शिम अलुमिनेट बच गया फेराइट वाला है तो फेलाइट आजाएगा आपके पास यहां पर याद रहेगा सबको ठीक है होना होना जो भी चीए था अब लीचेट लेयर साहब को यह पसंद आया उन्होंने यह नाम दे दिया यहां पर अब बात करते हैं दोस्तों इनकी प्रापरटीज की अब यह तो कहानिया इतनी लिखी है सारी याद करनी है नहीं याद करनी कुछ फिलर मैटीरियल होता है कुछ ऐसा होता है जहां पर फोकस करना है जहां से सवाल पूछे जाते है बात आती है दोस्तों सबसे पहले ट्राइकल्शियम अलुमिनेट की ट्राइकल्शियम तीन कैल्शियम प्रेजेंट है ट्राइकल्शियम अलुमिनेट थ्री सी ए ओ थ्री लाइम प्रेजेंट है यहां पर और बाकी अलुमिना प्रेजेंट है तो ट्राइकल्शियम अलुमि करता है starting के seven days में जो strength आती है या आप ये कहले जिए starting के एक month तक भी जो strength आती है वो किसकी वज़े से आती है tricalcium silicate की वज़े से आती है diicalcium silicate तो बैचारा एक साल के बाद जाके contribute कर पाता है पूरे इच्छे से जितना tricalcium silicate strength contribute करता है तो tricalcium illuminate जो है इसके अंदर वो portion होगा clinkers का जो सबसे ज्यादा heat of hydration release करता है सबसे ज्यादा rate की बात नहीं हो रही कि कितने time में कितने heat release की नहीं सबसे ज्यादा कौन release कर रहा है उसकी बात करें अगर हम तो वो tricalcium illuminate आता है जैसे ही आप क्या करते है लगबग water add होगा तो उसके बाद ये 24 hours के अंदर अंदर ये form हो जाता है इट इस responsible for maximum amount of heat of hydration जो भी initial set होता है flash set होता है जो hardness introduce होती है cement के अंदर वो किसकी वज़े से होती है tricalcium illuminate की वज़े से होती है और ये सवाल नजाने कितनी बार कितने ही सालों में पूछा जा चुका है ये बहुत बार question पूछता है initial set के लिए कौन responsible है C3A flash set के लिए कौन responsible है C3A सबसे ज़्यादा heat of hydration कौन release करता है C3A तो याद रखना ही रखना है इसमें कोई किंतु परंतु नहीं होनी चीए और यही सवाल majority of the time आपसे पूछा गया है या तो heat of hydration से related या फिर आपसे सवाल जो है वो पूछा गया किस से related flash set के लिए initial set के लिए कौन responsible है तो tricalcium illuminate responsible है ठीक है next अगर heat of hydration जादे release हुई आपको पता heat of hire doses जदे release होगी तो क्या हो जाएगा heat of hydration के दोस्तों जभी इसमेंट वह किंत करेगा तो हम कहें देते हैं hydration हो रहा हा हाइज्ड्रेशन और क्या होगा वहाँपर energytering ड्लीज होही इट अいます रिलीज होता है वह हीट ऑफ आईडरेशन जो है कौन सा कंपाउंड प्रोवाइड कर रहे हैं सबस्यादा ट्राइकल्शिम एलुमिनेट प्रोवाइड कर रहे हैं अब जितने हीट रिलीज होगी अगर आप उसकी कूलिंग नहीं करवाई अगर आपने उसकी क्योरिंग नहीं करवाई तो वो क्या कर देगी उसमें क्रैक्स डेवलेप कर देगी सिमेंट के अंदर क्रैक्स डेवलेप कर देगी वॉल्यूम चेंजिज ला देगी तो इसी के लिए हम क्या करते हैं सिमेंट की या फिर जो concrete है उसकी curing करवाएंगे अगला compound हमारे पास आता है अगला bogus compound जो आता है वो आता है कोई bogus compound बोल देता है कोई bogus compound बोल देता है अब आपको जो पसंदो pronunciation matter नहीं करती है जो आपको पसंदो वो ऐसे आप इसका नाम दे दीजिए जैसे bogus को पसंद आया उन्होंने नाम दे दिया उसके बाद leach clear को जो पसंद आया उन्होंने अपने नाम दे दी आपको जो पसंद आया उसके हिसाब से नाम नहीं बदल देना आप बस ये कर ले ना कि हाँ pronunciation अपना जो भी आपका जैसे suitable लगे वैसे आप इने कह सकते है टेट्रा कैल्शियम अलूमिनो फेराइट जो आपके पास है इसकी बात करें C4 टेट्रा मतलब 4 टेट्रा कैल्शियम अलूमिनो फेराइट जो आपके पास है C4AF ये भी flash set के लिए ये initial set के लिए responsible होता है इसकी इतनी heat release नहीं होती लेकिन rate of release of heat होता है rate of release of heat जो है वो जादा होता है जैसे अगर हम बात करें exam time तक बात करें कोई एक बच्चा है वो 1000 गंटे पढ़ चुका ठीक है कोई एक बच्चा है वो 1000 गंटे पढ़ चुका लेकिन daily basis पे उसने सिर्फ दो गंटे पढ़े तो rate की अगर हम बात करें कितने time में कौन energy ज़्यादा release कर रहा है वो तो कौन करता है tetra calcium alumina ferrite करता है लेकिन total energy की बात करें total hydration की अगर हम बात करें तो tricalcium alumina दोनों का मैं फिर से आपको जो पूरा sequence है वो भी मैं आपको बताऊंगा कि finally आपको याद क्या करना है अभी सिर्फ कहानी सुनते जाहिए उसके बाद आ जाते है दोस्तों tricalcium silicate सबसे ज़ादा पूछने वाला सवाल जो है वो इससे यही है कि initial strength के लिए कौन responsible होता है तो वो responsible होता है tricalcium silicate लगबग शुरू के 7 दिन के अंदर यह form हो जाता है और जो strength provide करेगा वो initial stages में जो strength provide करेगा वो कौन provide करता है tricalcium silicate ही provide करता है diicalcium silicate final stage में एक साल के बाद strength का contribution उसका आना शुरू होता है तो tricalcium silicate cement को शुरुवाती दौर में कौन strength provide करता है वो provide करता है tricalcium silicate 45-85 प्रतिशत तक यह होता है अच्छे से जो burnt हुए जो clinkers होता है वो किसके होता है वो tricalcium silicate के होता है जब हम cement को form कर रहा है तो जो अच्छे से well burnt clinkers होंगे well burnt जो particles होंगे वो कौन से होंगे tricalcium silicate के होंगे it is formed within a week of addition of water ये early development of strength के लिए responsible होता है Dicalcium silicate ये progressive strength या फिर later stages में लगबग लगबग एक साल लग जाएगा उसकी strength जो है वो उसका अच्छा खसा contribution आने में cement के अंदर तो Dicalcium silicate later stages में initial stages में आप से पूछे 7 दिन 28 दिन ऐसा कुछ आप से पूछे तो वो किसकी वज़े से Tricalcium silicate की वज़े से आता है याद रहेगा सबको अच्छा compound अगर आप से पूछे कई बार ये question भी आया हुआ है CC के इंदर भी हो और अच्छो state के exam है उनमें भी वे question पूछा हुआ है कि इनमें से अच्छा compound कोंस है तो अच्छे compound की परिभाशा वैसे तो पूछनी चीए कि हाँ अच्छा आपके sense में आप कह रहे हैं यहाँ पर लेकिन cement की बात कर रहे हैं तो cement का काम है bind करने का binding की form में मतलब जो strength कौन provide करेगा strength के लिए अगर हम बात करें तो जो best cementing की form में question में आपको वैसे तो clearly clarify करना चीए कि वो setting की बात कर रहा है वो hard होने की बात कर रहा है यह strength की बात कर रहा है तो best cementing की बात करें strength की अगर हम बात करें तो उसके नजर से tricalcium silicate जो है वो best material होता है तो अब फटा-फट एक बार questions पर नजर डालते हैं कहां कहां से सवाल पूछते है tricalcium aluminate flesh that's a related version आपसे पूछता है maximum heat of hydration higher heat of hydration से related यह पूछता है यह सवाल इससे related पूछता है next बात करें दोस्तो tetracalcium aluminio ferrite इससे related जो पूछता है rate of hydration से related तो initially जो इसका release of heat होगा वो जादा होगा या इसका rate of hydration जो है rate of hydration इससे related question जो है आपसे पूछता है rate of hydration किसका जादा होगा यह question आएगा इससे related tricalcium silicate कि अगर हम बात करें तो इससे पूछा जाता है cementing properties जो best cementing property होगी वो किसकी वज़े से tricalcium silicate पहला सवाल दूसरा सवाल initial strength के लिए कौन responsible होता है वो होता है tricalcium silicate यह सवाल आपसे पूछा जाता है later stages dicalcium silicate लगबग एक साल इसको लग जाता है इसकी पूरी strength जो है वो आने में और उसके बाद भी वो धीरे-धीरे strength जो है वो आती रहती है तो जहाँ जहाँ पर early strength की requirement है वहाँ पर आप tricalcium silicate use करो उसकी quantity जादा use करो जहाँ पर later stages में strength जादा चाहिए वहाँ पर आप C2S जो है वो use कर लो अब बात करते हैं दोस्तो hydration of cement की जैसा कि हम थोड़ी देर पहले भी बात कर रहे थे hydration of cement मतलब cement जो है वो water के साथ react करती है chemically जब उसके साथ react कर रही है तो हम उसे बोल देते हैं कि hydration हो रहा है और उस दोरान जो heat release होती है वो heat release होती है उसको हम कहते है heat of hydration और ordinary portland cement जो होती है उसके अंदर मतलब ordinary portland cement जिसके composition अभी हमने पढ़े कि क्या क्या उसके अंदर ingredients होते है इसकी अगर हम बात करें तो उसके लिए लगबग लगबग 89 से 90 calorie पर ग्राम यह होती है शुरू के साथ दिन में 89 से लेके 90 calorie पर ग्राम होती है और बाद में वो total जो है 100 तक पहुंच जाती है लगबग 90 days तक 90 से लेके 100 पहुंच जाती है 28 days में 90 से लेके 100 पहुंच जाती है कहाँ पर 28 days में तो initially यह जादा होती है शुरू के साथ दिन में तभी हम curing जो है वो initially जादा provide करते है ऐसा थोड़ी ना है कि structure बन गया और आज भी आप curing कर रहे है उसकी जो शुरू आती दोर है वहाँ पर heat of hydration जादा release होती है इसलिए हम वहाँ पर provide करते हैं अब water की requirement की बात आती है दूस्तों तो water जो है वो क्या कितना use करेंगे पानी कितना use होगा तो लगबग 23% weight of cement के 23% हम water जो है वो use करते हैं 23% है वो hydration के लिए water की जो reaction करवाने के लिए cement के लिए 23% water चाहिए cement को hydrate करवाना है chemicalी तो लगबग 23% जो है water चाहिए उसके बाद कुछ पानी चला जाएगा उसके void में कुछ water जो है वो उसके void में चला जाएगा लगबग 15% तो total जो water की quantity हमें चाहिए वो water की quantity हमें कितनी चाहिए होती है वो 23 plus 15 कितनी चाहिए होती है 23 plus 15 तो 38% हमें water जो है वो चाहिए होता है या आप ये कहले जी cement का hydration करवाना है तो 38% हमें चाहिए होता है अब बात आती है दोस्तों जितना ज़ादा आप water increase करते जाते हैं, उतना ही ज़ादा क्या हो जाता है? Cement जो है, वसकी strength, लगब बॉइंट 4 से 0.6 के बीच में रखते हैं, कम रखने की कोशिश करते हैं. तो आपने देखा होगा, या आप देखेंगे, अभी तक अगर आपने नहीं पढ़ा तो अभी बस इसी तरीके से सुन लेजिए कि जब हम RCC पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम बात करेंगे कि जो high strength की जो concrete है उनके अंदर जो water की quantity है वो कम रहती है 0.4 से भी कम हो जाती है गई बार 0.35 हम ले लेते हैं तो क्या hydration नहीं हो रहा वहाँ पे cement का ये जो पानी है वैसे भी ये 23% की अगर हम बात करें तो practical application में जब हम देखेंगे और cement के particles के level पे जब हम देखेंगे जाके तो वहाँ पे क्या हो जाता है कि वो particle पूरा का पूरा water से surrounded थोड़ी नहीं है आसपास cement के और भी particles है आसपास और gel form हो जाती है तो वो जो gel form हो रही है या जो आसपास और particles है उसकी वज़े से वो पूरा का पूरा water utilize ही नहीं हो पाता है तो इसलिए ये जो इतना पानी हम provide करते है ये इतना भी sufficient रहता है कि अगर आपको hydration करवानी है या फिर अगर आपको उसके अंदर reactions करवानी है क्योंकि 100% जो hydration जो है वो तो possible नहीं होता है कहीं न कहीं कुछ नो कुछ possibilities जो है वो तो रही जाती है heat of hydration की अगर हम बात करें maximum किसकी होगी rate of hydration किसका जादा होगा एक बार जल्दी से आप नजर मारिए just give me one minute जल्दी से ये दो sequence आपको याद करने है heat of hydration, rate of hydration जल्दी से याद करिए इनको weight, weight का लेते हैं जब भी हम proportion की बात करते हैं by weight याद होगे हैं सबको जल्दी से बताइए ये sequence याद रखना है यहाँ से objective सवाल जो है वो पहले पूछे हुए है SSC में भी आते हैं state जो exam है आपके state public service commission के exam होते हैं वहाँ भी आप से पूछते हैं education complete करेंए दो सारा complete हो जाएगा सबस्टार्टिंग से बिल्कुल basic से class का thumbnail number आप देखते रहेगा वो class number होगा वो subject की class का number नहीं होगा वो total overall sequence चलेगा तो जितने subjects होते जाएं आप पढ़ते जाएगा देखते जाएगा तो आपको अपने आप समझ आ जाएगा कि हाँ कहां से कौन सी class जो है वो कैसे connect हो रही है so you can study accordingly clear चली आगे पढ़ते हैं याद हो गया बहुत अच्छी बात है दोस्तों सबसे जादा tricalcium aluminate उसके बाद tricalcium silicate फिर उसके बाद tetra calcium aluminate और उसके बाद आ जाता है आपके पास dicalcium silicate rate of hydration की बात करें c4af c3a c3s c2s c2s बचारा सबसे कम ठीक है rate भी कम है इसका क्योंकि अराम से चल रहा है एक साल बाद आगे चलेंगे आज तो 720p में भी दिख रहा है I think so हाँ इस बार की playlist definitely अलग होगी चलो किसी को नीन तो नहीं आ रही manufacturing of cement की बात करते हैं cement की manufacturing के तीन basic process होंगे सबसे पहले जो ingredients हैं उनको mix करवाया जाएगा फिर उसके बाद उनको burn करेंगे burn करने के बाद clinkers form हो जाएगे उसके बाद उनकी grinding कर देंगे जादा कुछ पर हम water का use करते हैं तो फटा फट से देख लेते हैं क्या important चीज हैं जहां से सवाल पूछते हैं आपको जो भी clay containing या फिर आप ये कह लिजी argilaceous जो compound होते हैं जिनके अंदर आ जाते हैं आपके slate और लेट राइट आते हैं या फिर आप बात कर लीजे lime या marble या जो भी calcium के compound है calcium के जो भी आपके पास ingredients हैं इस तरफ आपके पास lime के हैं उनको क्या करेंगे चोटे चोटे particles में piece लो grind कर लो grind करने के बाद क्या करो उसको आप क्या कर दो mix कर लो उन दोनों को वापस में क्या कर करवाएंगे 800 degrees Celsius पर preheating आप करवाएंगे preheat करवाने के बाद फिर आप temperature increase करेंगे rotary kill में जो kills होती हैं बड़ी बड़ी भटियां होती हैं जिनके अंदर क्या करते हैं temperature बहुत जादा रहता है उनके अंदर हम इनको डाल के और temperature को increase कर देंगे वो temperature increase किया जाएगा 1400 से 1500 degrees Celsius और जहां पर सारे compound जो हैं वो क्या कर जाएंगे जो भी आपने lime, silica, alumina, gypsum ये आपने जो add की हैं ये सारे आपस में क्या कर जाएंगे fuse हो जाएंगे मिल जाएंगे आपस में अच्छे से जब mix हो गए तो उसके बाद क्या बन जाएंगे उससे clinkers बन जाएंगे जो particles बन करते थे, wet method के अंदर बस कुछ नहीं, clay containing, clay containing और calcium containing compounds थे, उनको क्या किया, छोटे-छोटे particles में तोड़ा, mix किया, उसके बाद उनकी slurry बनाई, मतलब उसके साथ water add करके अच्छे से उसको blend कर दिया, water add करके अच्छे से उसको blend कर दिया, mix कर दिया अच्छे से उसको, और उस आपको answer जो है, वो बताना है, 1400 से 1500 डिग्री Celsius, यही question इन से related, cement का manufacturing process है, उससे related पूछा जाता है, ज्यादा सवाल जो आपके आते हैं, वो आते हैं, testing of cement से, testing कि अगर हम बात करें, तो दो प्रकार से आप test कर सकते हैं, cement जो है, उसको अगर आप use कर रहे हैं, तो test उसका करना पड़ेगा आपको, अगर आप बहुत बड़ा project जो एक्जीक्यूट करने जा रहे हैं, कोई बहुत multi-story building बनानी है, आपको खुद का mansion बनाना है, बंगलो बनाना है, तो आप ऐसे धोड़े नहीं की, ठीक है, market में अब तो आपके पास available हैं, अलग-अलग अच्छे brands हैं, ज आप पूरा ensure होना चाते हैं, तो आप करेंगे उसके test, दो तरीके से test कर सकते हैं, एक तो जब field पे हैं, जब आप site पे हैं, वहीं पर test कर सकते हैं, जिसे हम बोल देता है, field test, एक आप उस sample को laboratory में लेके जाएंगे, lab में लेके जाएंगे, आप उसको और वहाँ पर आप इस जाल के देखें, तो आपको cooling वाली जो अच्छी feel होनी चाहिए, ऐसा कुछ होना चाहिए, तो physical properties के जो test हैं, जो field पे हम करते हैं, color, physical, strength ये तीन test करेंगे हैं, फिर उसके बाद laboratory के अंदर हम करते हैं, उसकी fineness का particles कितने छोटे हैं, consistency का water से related, फिर उसके बाद उसकी setting time test, soundness test, strength का test, chemical composition, specific gravity and so on, ये जो कुछ और test हम इसके उपर करते हैं, जो laboratory में किये जाते हैं यहाँ पर, तो पहले आपको ये समझ में आना चाहिए, कौन से field test है, कौन से laboratory test है, इन से related जादा तर सवाल आपसे पूछे जाते हैं, field test में अगर हम बात करें दोस्तों, तो color आपको प uniform gray color throughout आपको clearly दिखना चाहिए, ये पहली property, इसमें तो याद करने में कोई मेहनत इन ही आपको सबको पता है, cement जो है, वो uniform gray color आपको दिखाई देता है, दूसरी बात करें तो physical property का test आता है, next आता है आपके पास physical property test, physical property test के इंदर क्या करेंगे, cement को आप क्या करिए, आप fingers क बीच में लेके आप क्या करके देखे, रब करके देखे, तो smooth feel होना चाहिए, अगर fingers के बीच में आप उसको rub कर रहे हैं, तो वो क्या होना चाहिए, अगर आप उसको पानी में डाल रहे हैं, तो वो क्या कर जाए, वो sink कर जाए, कुछ देर float करनी चाहिए, फिर उसके करते नहीं है तो वो कुछ देर तक प्लोट करें उसके बाद जो है वो क्या कर जाए सेंपल शुड भी फ्रॉम प्रेजिंस ऑफ एनी लंप कोई भी पार्टिकल या लंप जो है वो उसके अंदर नहीं फॉर्म होने चाहिए जैसे अगर आप यहां पर देखें डाइग्राम के ग्रेड की बात करेंगे लास्ट में बात करेंगे लास्ट में बात करेंगे सारी चीज़ें कंक्लूड करके फिर मैं आपको समराइज वे में बताऊंगा 33 ग्रेड 43 ग्रेड 53 ग्रेड इनकी प्रॉपर्टीज क्या है उनके बारे में बात कर लेंगे परेशान होने की उसकी length 200 mm o तो 25 by 25 into 200 का block ले लो इसके उपर आप क्या करो load लगा हो 340 Newton का और अगर ये sustain कर जाए तो वो ठीक है अगर नहीं कर पाती है तो आपकी cement जो है वो unfit रहेगी field पे आपने ये test करके बता दिया यहाँ पर ठीक है next आते हैं laboratory वाले test lab test में बात करें तो पहला आता है fineness का test पहला test आता है fineness का particles जो है वो कितने fine है fineness का test हमें क्यों करना पड़ता है fineness का test हमें इसलिए करना पड़ता है ताकि हम ये जान पाएं कि वो strength जो है वो कितने जल्दी अचीव करेगा particles जितने छोटे होंगे उतने ज़्यादा वो जल्दी से react करेंगे उतने ही ज़्यादा वो cement जो है वो अपनी property को exhibit कर पाएगी अगर कोई बड़ा सा particle आपने ले लिया तो अब इसके साथ अगर water की reaction होगी तो यह तो सिर्फ यहां यहां पर react कर पाएगा इसका जो surface area वो कम है as compared to इसी particle को अगर आप छोटे छोटे particles में तोड़ दो तो weight तो वही रहा लेकिन area इसका with respect to its weight specific surface area जिसको हम बोलते हैं कितने centimeter square पर gram तो यह जो आपका specific surface area यह बढ़ जाएगा जितना ज़्यादा specific surface area होगा उतना ही ज़्यादा यह better react कर पाएगा इसका surface area बढ़ गया तो ज़्यादा surface exposed रहेगा water को तो वो ज़्यादा अच्छे से react करेगा उतनी ज़्यादा strength जो है वो impart कर देगा तो specific surface area जो है वो check करने के लिए यह कह लिए strength को ensure करने के लिए कि इसमें कैसे introduce होगी fineness को check किया जाता है fineness को check किया जाता है पहला sieve के according आप check कर सकते हैं जो sieve method है, sieve में क्या use करेंगे, सवाल कहां से पूछा जाता है, question आप से पूछा जाता है कि आपको is sieve number 9 यह 90 micron पहला objective question जो इससे related पूछता है, fineness से related वो है कि sieve method से अगर हम करते हैं तो is sieve number 9 हम use करते हैं यहाँ पर और जो sieve के उपर आपने क्या use किया, 90 micron की sieve ली और let us say कि आपने 100 gram cement का sample ले लिया उस 100 gram में से 90 gram जो है वो pass हो जाये, कम से कम 90 तो pass होना यह चीए 10 से जादा यहाँ पर retain नहीं करना चीए, not more than 10 10 से जादा यहाँ पर retain नहीं होना चैए, 10 से कम कम retain होना चैए, और 90 से जादा जादा pass हो जाना चैए, यहाँ पर इस sieve test के according तो पहला सवाल आये सीव नंबर 9 या 90 माइक्रों की सीव यूज़ करते हैं दूसरा सवाल 10% of the weight इससे ज़्यादा रिटेन यहाँ पर इसके उपर नहीं होना चाहिए next method आता है हमारे पास air permeability test होता है जिसके अंदर क्या करते हैं एक आपकी cement का bed होगा उसके तुरू air pass करवाएंगे वहाँ पर तो वो कितनी pass हो पा रही है उसके according हम क्या करते हैं उसका specific surface area हम बताते हैं blanes apparatus हम इसको बोलते हैं तो blanes air permeability apparatus या blanes air permeability test किया जाता है किसके लिए fineness check करने के लिए ये भी objective में पूछा गया है fineness check करने के लिए कौन सा method यूज करते हैं blanes air permeability test जो है वो हम यूज करते हैं ordinary food length cement के लिए उसकी value 2250 cm2 per gram से कम नहीं रहना चाहिए और अगर rapid hardening cement की बात करें जो last year SSC में जो question अभी पूछा गया recent में वो पूछा गया तो 3250 cm2 per gram इससे कम नहीं रहना चाहिए देखो दोस्तों और बहुत सारी properties हैं और बहुत सारी चीज़ें जहां से आप पढ़ सकते हैं endless हैं code आप उठालो cement का और कितने भी चीज़ें पढ़ते जाओ लेकिन जहां से सवाल आते हैं जो चीज़ें important है वही चीज़ें हम पढ पढ़ना है पढ़ना इतना ही है जो चीज़ें आपको बताई जारी है उतना ही पढ़ना है तो लैब टेस्ट आपके पास यह हो गए एक और चीज़ें आएगी आपके पास एक डेटा और अगर आप याद रख सकते हैं तो portland pozo lana cement अगर आपके पास है क्या होती है कैसी properties ह होती है वो लास्ट में बात करेंगे 30225 यह किसमें दे रखें मीटर स्वायर पर केजी के अंदर तो एक जीरो और लगा लिजी अगर आप सेंटिमेटर स्वायर पर ग्राम में कल्कुलेट कर रहे हैं और दिनरी portland cement के लिए 250 फिर उसके बाद rapid hardening के लिए हम यूज करते हैं 3250 और उसके बाद 3000 हम यूज करते हैं पोडलेंड पोजलाना जो सिमेंट है उसके लिए हम यूज करते हैं अगर आप test यूज करने सीव टेस्ट तो सीव टेस्ट के corresponding 10 ग्राम यह 10 परसेंट 5 गया rapid hardening cement के लिए 3250 cm2 पर ग्राम इससे कम specific surface area नहीं होना चाहिए इस बार हो सकता है residue से related पूछे तो सीव टेस्ट से related अगर सवाल पूछता है तो 10 वाला तो आप और जानते हैं 55 और याद कर लिए rapid hardening के लिए 5 और ordinary foodland cement के लिए 10 होता है ठीक है आगे बढ़ते हैं standard consistency test पै करते हैं वाइक अपरेटस से अब इसको वाइक अपरेटस बोल दीजिए विकाइट अपरेटस विकाट अपरेटस जो आपका मन करें वाइक अपरेटस जो है standard consistency test हम इससे करते हैं वाइक अपरेटस से related question 2-3 आप से पूछे जाते हैं इसके अंदर plunger होगा यहां पर क्या हो हैं वो मोल्ड जो है इसके dimension की बात आती है और उसका importance क्या है इसका importance यह है कि इसकी जो height होती है 40 mm इसकी height कितनी होती है 40 mm तो यह जो plunger है इसको हम क्या कर रहे हैं वाइक अपरेटस का जो plunger है इसको हम insert करते हैं और कितने time के अंदर वो पानी की quantity जो cement में present है जिस पर कितने time में कितने time के अंदर 33 से 35 mm का penetration आपका मिल जाए आपको penetration of 33 to 35 mm आपको मिल जाए आप उस water को उस water की quantity को आप कहते है standard consistency दुबारा से सुनिए standard consistency का मतलब क्या है वो quantity of water cement के अंदर जिस पर आपको 33 से 35 mm का penetration मिल जाए यह total 40 mm था इस से यहाँ पर 33 से 35 जब top से 33 से 35 हो जाएगा तो bottom से 5 to 7 बचेगा अगर top से यहाँ से 33 से 35 mm का penetration होगा तो bottom से 5 से 7 का बचेगा तो यही objective में सवाल पूछा गया इस बार कि bottom से कितना distance बचता है जब आप standard consistency बोलते हो उसको तो standard consistency वो water की requirement है वो water की quantity है जिसके उपर आपको यह जो वाइकेट apparatus यूज कर रहे हो इसका जो plunger है वाइकेट plunger जिसका size 10 mm डाया है 20 mm उसकी height है उसका penetration आपको 33 से 35 mm मिल जाए from the top bottom से अगर आप बात करेंगे तो bottom से 5 to 7 तो आप इसको लिख सकते हैं साथ में from 5 to 7 from bottom bottom से 5 to 7 होना चाहिए ठीक है we find the water content at which cement consistency is produced और इसको हम P से denote कर देते हैं जो standard consistency है उसको हम P से denote कर देते हैं किसी को नीन तो नहीं आ रही देखो थोड़ा आराम से चल रहे है क्योंकि सारी चीज़ें समझते हुए चल रहे हैं सारी questions हम समझते हुए चलने अभी कोई वो तो है नहीं कि आपका दो दिन बाद exam है या कोई मेरतन हमें करनी है हां यह चीज़त है रहे है कि जो topic बताया वो topic complete होगा जगर cement की बात की तो cement complete हो गई होगा तो हम topics के according चलेंगे rather than just time classes की duration क्या होगी duration एक गंटे से दो गंटे कुछ भी हो सकती है topic complete करना है हमें एक गंटे में complete होगा तो बढ़िया दो गंटे में हो रहा है तो बढ़िया 1.5 hours में हो रहा है तो बढ़िया जब जितने time की ज़रूर है तह उतना time लेंगे topic ज़रूर cover करेंगे मुसको ठीक है standard consistency test की बात हो रही है standard consistency test के अंदर वो water की requirement जिसके उपर y kit apparatus का जो plunger है जिसकी height है 50 mm जिसका diameter है 10 mm वो penetrate करे 33 से 35 mm depth तक from the top of the mold इस mold के top से लेके 33 से 35 mm का penetration मिले या फिर bottom से हम बात करें तो bottom से आपको मिले 5 से 7 का तब उस water content को आप कह देते है standard consistency, standard consistency का use आगे आएगा जब हम initial setting time पढ़ेंगे उसके अंदर हमारा इसका use आने वाला है तो ये पूरी कहानी में सबसे महत्वपूर्ण जो line है वो ये है y kit apparatus के अंदर जो plunger है उसका height और dia 50 mm height 10 mm dia penetration 33 से 35 mm from the top of the mold from the bottom of the mold वो है आपका 5 to 7 mm standard consistency समझ में आया सबको आगे बड़े चलो आगे बड़े इसे क्यों करते हैं इसे इसलिए करते हैं ताकि हम cement का setting time initial setting time, final setting time और जो soundness test हम करते हैं उन सब के लिए हमें एक appropriate amount of water पता हो water की quantity पता हो कि कितना water add करके फिर वो test करने हैं उसके लिए हम standard consistency test जो है वो हम adopt करते हैं setting time test जो है setting time दो प्रकार से कह सकते हैं आप कि जब cement अपनी plasticity, plasticity का मतलब क्या है कितनी आसानी से आप इसको mold कर सकते हो, उसको shape दे सकते हो कितनी आसानी से आप इसको mold कर सकते हो तो cement जो है जब अपनी plasticity lose करना शुरू करें उस वक्त को आप कह देंगे कि वो initial setting time आ गया जल्दी से बताइए फील्ड पर concrete यूज करते हैं अब्वेस सी बात है टेस्ट करते हैं आपने शुरू में भी देखा होगा बहुत छोटे-छोटे cubes कर रहे है 25 x 25 x 200 mm similar way में आगे जाके हम 7.05 cm का cube लेकि उस पर compression का test करेंगे तो जो cement है उसका जितना बड़ा size अगर आप लेंगे mold का size अगर test के रूप से ही मैं बात कर लूँ अगर आपने cement के बड़े size ले लिए तो वो क्या कर देगा shrinkage हो जाएगा उसमें cracks आजाएगा आप use करके देख लेना यह बचपन में आपने use किया होगा जब भी आपके घर पे construction चल रहा होगा तो थोड़ा ऐसे होता है ना कि मैं भी मेरा छोटा मोटा कुछ बनाओ तो आप बना के देख लीजिए सिर्फ cement को use कर लीजिए सिर्फ cement को use करेंगे उसमें cracks आए बेना रहेगा ही नहीं बहुत जादा heat of iteration रिलीज हो जाएगा ठीक है bonding अच्छी होगी लेकिन फिर भी बाद में strength नहीं आएगी क्योंकि concrete के अंदर क्या होता है aggregate compression के अंदर strength प्रोवाइड करता है तो cement तो बस एक binding material है फिर binding के कारण थोड़े ना strength करी हो जाएगी उसकी और भी तो ingredients चीए जो aggregate होंगे aggregate compression के अंदर strength लेके हैंगे cement उन सबको एक साथ bind करके रखेगा यहां पर तो सबका साथ सबका विकास होता है कितना होता है वो तो पता नहीं दोस्त फिर मैं इन चीज़ों पर जाऊंगा नहीं फिर कुछ दोस्त परिशान हो जाता है भाई अपने को politics, politics के बारे में कोई मतलग नहीं है कोई कुछ नहीं बोलते हैं अपने बस जहां पर जो चीज़ valid होती है valid question जहां पर बनता है employment पर है तो employment पर सवाल पूछे जाएंगे तो पूछेंगे तो उसमें किसी को यार बता नहीं क्यों कुछ दोस्त परिशान हो जाता है आप तो यह हो आप तो इनके चम्चे उनके चम्चे हो किसी के अपने भगता है ना किसी के दुश्मन 30 minutes और 10 hours आपने बता है इसका initial setting time final setting time तो initial setting time 30 minutes correct है final setting time final setting time 10 hours अब आप एक बात बता हो बहुत बार ऐसा होता है आपने देखा होगा field के उपर कि जब आप जो मैसन है जो मिस्तरी काम कर रहा होता है वो क्या करता है अपने जो भी assistant होता है उसको बोलता है चल मसाला बना ये बना फिर वो mix कर रहा होता है उसको फिर बीच में चाय आ जाती है तो बैठ के राम से निकल जाता है तो वो cement तो set हो जाना चाहिए वो तो set हो जाना चाहिए ना क्यों नहीं होता एक चीज तो यह है कि वो ideal condition में work नहीं करता पहली बात दूसरी कि वो cement हम use कर रहे है वो machinery form में आ गई है अब वो क्या use कर रहे हैं आप उसको send के साथ use कर रहे है machinery form के इंदर use कर रहे है तो जो machinery cement होगी उसका 90 minutes होता है initial setting time जो उसका कितना होता है 90 minutes होता है और 24 hours उसका final setting time होता है तो machinery की अगर हम बात करें machinery cement तो उसका जो initial setting time होता है वो होता है 90 minutes और उसको पता होता है इसलिए वो थोड़ा chill करके अराम से काम कर रहे है final setting time के अगर हम बात करें तो वो final setting time होता है 24 hour, ये messnery cement के case में होता है, जो हम ideal की बात कर रहे है, cement का bag आप खरीद के लाएं, उसका test कर रहे हैं, उसकी बात कर रहे है हम यहाँ पर, तो ordinary podland cement के लिए कितना होता है, 30 second होता है, ठीक है, चलो, initial setting time पर आते हैं, initial setting time test कैसे करेंगे standard consistency test आपने कर लिया और objective में यही पूछा जाता है कि इन में से कौन सा test सबसे पहले करेंगे तो initial setting time, soundness और जो आपका consistency test time में सबसे पहला जो test किया जाएगा वो consistency किया जाएगा क्यों? क्योंकि आगे जाके इसका use होगा standard consistency आपने पता कर ली कि वो IP फिर उसके बाद आप जाएगे initial setting time test करने तो उसके लिए आपको जो water की quantity चाहिए होगी वो चाहिए होगी 85% of standard consistency जब आप setting time test करेंगे चाहे initial कर रहे हैं चाहे final कर रहे हैं दोनों test के case में आपकी जो consistency use होगी जो amount of water use होगा वो 0.85 into standard consistency हम use करते हैं यह याद रखना है objective में पूछा भी जाता है तो जो भी आप cement की quantity ले रहे हैं 500 ग्राम अगर आपने cement ले लिया तो उसमें कितना water add करेंगे जो consistency test किया हमने और उस consistency test में जो peaky value आई उसका 85% आप use करो उसके बाद आप क्या करो जो needle है उसको लीचे lower करो और release कर दो यहाँ पे जो भी penetration 33 से 35 mm का जो penetration है कितने time पर आता है वो आपके पास क्या आजाता है initial setting time तो initial setting time जो है वो 30 minutes होना चाहिए किसके लिए ordinary Portland cement के लिए final setting time में भी सारी बातें same रहेंगी अंतर कहां आया final setting time कब बोलेंगे जब cement completely loses its plasticity जब plasticity lose करना शुरू करती है वो initial setting time जब completely lose कर देती है तो final setting time हम इसको बोलते हैं तो final setting time में सारी बातें same रहेंगी सबसे पहले आपने क्या test किया consistency test किया consistency test करने के बाद आपने कहा कि setting time पता कर रहे हैं तो setting time चाए initial है चाए final है दोनों की case में 85% of standard consistency आप इतना water लेंगे 85% of standard consistency वो water का quantity था जिसके उपर आपका y-ket apparatus जो है उससे plunger का penetration 33 से 35 mm आपको penetration मिलता है from the top of the mold या 5 to 7 mm मिलता है from the bottom of the mold वो आप standard consistency बोलते हैं उसका 85% आप use करेंगे जब आप setting time टेस्ट कर रहे है final setting time चाए initial setting time यह आपने use किया फिर उसके बाद आप कहेंगे कि annular collar जो है आपके पास उसका impression ना आए सिर्फ और सिर्फ needle का impression ना आए final setting time is the time when annular collar fails to make an impression जो annular collar होगी आपके plunger की वो कोई impression नहीं create कर रही है सिर्फ और सिर्फ जो needle present रहती है उसके नीचे वो present वो impression create कर रही है तो उस वक्त को हम कह देते हैं कि वो इसका final setting time आ गया I repeat once again final setting time is the 10 hours for ordinary borderland cement 30 minutes initial setting time for ordinary borderland cement, machinery cement जो हम use करते हैं उसके लिए 90 minutes होता है initial setting time, final setting time की अगर हम बात करें तो वो 24 hours होता है लेकिन हाँ इसका मतलब यह भी नहीं है कि जब हम use कर रहे हैं तो कैसे भी आराम से must use करते हैं जाओ जितना जल्दी से जल्दी possible हो उसको cement को use कर लेना चाहिए क्योंकि बाद में उसके जो properties हैं वो खराब ही होते हैं, with time properties खराब ही होते हैं next, आगे बढ़ते हैं दोस्तों उसके बाद आता है आपके पास soundness का test, तो कुछ इस तरीके से आपको एक apparatus दिखता है जिसे हम बोलते है ली चैटलियर apparatus, यह क्या होता है आपके पास, ली चैटलियर apparatus होता है, ली चैटलियर minds आप consider करेंगे इसके अंदर, उपर और नीचे आप glass plate लगा सकते हैं, उसके बाद उसके उपर weight भी आप रख सकते हैं, कुछ अगर रखना है इसके बीच में cement का paste जो है, वो इस mold में, इस खाली जगां के अंदर भर दिया जाएगा, ली चैटलियर apparatus की मदद से हम बस यही चेक करते हैं कि उसके अंदर expansion कितना आ रहा है volume change कितना रहा है, cement के अंदर वो किसकी मदद से करते हैं, soundness test, तो soundness test जो है उसका मतलब क्या है, volume changes से related इसका मतलब है, SSEJ 2020 के अंदर सवाल क्या पूछा गया прич Dwırd lumière apparatus जो है, इसकी height पूछे गई, इसका diameter और height तोल oni कीतने होते हैं, 3 cm होते हैं, diameter और height 3c cm, तो आप imagine कर सकते हैं, यह कितना चोटा होगा, इतना सा होगा, diameter और इसकी जो height है, वो दोनों गितने होते हैं 3 cm होते हैं, जितने भी cement के test होते हैं, उनके mold बहुत चोटे-चोटे होंगे cement के जितने भी test होंगे उनके mold जो हैं, वो बहुत चोटे-चोटे रहते हैं आप y-ket apparatus देख लो छोटा सा 40 mm की height रहेगी यहां पर उस जो mold हम यूज़ कर रहे हैं यहां पर आप देख लो 30 into 30 concrete वाले जो blocks होते हैं वो बड़े होते हैं, concrete के अंदर 150 mm का use करते हैं, यहां पर हम कितना use कर रहे हैं, 30-30 तो इसका diameter भी 30, इसकी height भी 30 और यही SSC के अंदर पूछा गया पिछले 5 साल के अंदर कोई एक paper ऐसा नहीं था, जिसमें soundness test related या leach adlier autoclave इन से related question नहीं आया हो तो soundness के लिए कौन सा test करते हैं इसके लिए test हम करते हैं, leach adlier apparatus से हम करते हैं, leach adlier test जो है, वो किसके लिए use होता है, सिर्फ और सिर्फ lime के लिए use होता है, इसके अंदर अब यह पूरी कहानी जो है, यह छोड़ दीजिए, बस सुन लीजिए, जो काम की बात है जहां से सवाल आपसे पूछे जाते हैं leach adlier apparatus जो है, उसका diameter of mold 30, height कितनी 30, इसके जो दो arms है from the mid of this mold इस mold के mid से लेके end तक का, जो distance है वो कितना है, 165 mm और यह भी आपसे सवाल पूछ सकता है वो यह जो arm की length है from the mid of the mold, वो 165 mm होती है यहां पर इनके बीच में split present रहता है, यहां पर बीच में यह जो आपका एक marking रहती है, यह कह लिजे split present रहता है, इस mold के अंदर अगर आपको इस diagram में भी दिखे हैं, यहां पर किया, इसको जो आपका leech at least apparatus है, इसमें cement भर दी, अच्छे से इसके अंदर cement आपने भर दी, level करके spatula use करके, दोनों end से आपने उसको पूरा अच्छे से मतलब cement को भर रखा है, cement भरने के बाद, आप उपर और नीचे glass plate यूज करेंगे, glass plate यूज करके आपने क्या किया, उसको water bath में डाला, आपने उसको क्या किया, water bath के अंदर आपने उसको डाला, और जिसके अंदर 27 से लेके 32 degree Celsius तक temperature present था, 27 से 32 degree पर temperature present था, मतलब क्या है, हम 27 degree के comparison में हम बता रहे हैं कि कितना volume change आया, वो तकता आप जब test कर रहे हैं, वहाँ पर room temperature 35 degree हो, 40 degree हो 20 degree हो, कुछ भी हो, तो हमें किसके reference में बताना है, 27 degree के reference में, तो 27 degree के उपर पहले तो इसको 24 गंटे तक रखेंगे तब आप क्या कर लो इन दोनों arms की बीच का, 24 आर तक रख दिया उसको, अब उसको निकालो, इन दोनों arms की बीच में आप क्या करो, distance measure करो, कितना है वो आपने first reading ले ले फिर उसके बाद क्या करो, इस पूरी assembly को फिर से आप water के अंदर रखो और उसका temperature increase करो, boiling temperature तक, 25 से 30 minute लगबग लगाओ, उसको दीरे दीरे, ऐसे नहीं, एकदम से उसको heat कर दिया water के बाद के अंदर डाल के यानि कि उसको आसपास के environment provide कर रहे है हम water का, तो water बाद में उसको डाल के temperature उसका increase करो temperature increase करेंगे, हम boiling point तक, 100 degree Celsius तक 25 से 30 minute में उसको लेके जाएंगे जब 25 से 30 minute तक हमने उसको 100 degree तक पहुचा दिया अब 100 degree पे पहुचने के बाद 3 गंटे तक उसको रहने दो इसी temperature पर उसके बाद, उसको 3 गंटे बाद निकालो, फिर आप ये जो arms हैं, ये जो हाथ हैं इसके ये expand हो जाएंगे, ये arms क्या हो जाएंगे सवाल, पहला सवाल जब आप ये test करेंगे तो कितना water यूज करेंगे आप यूज करेंगे 78% of standard consistency setting time चाहे initial था, final था वहाँ पर 85% यूज किया soundness में यूज करेंगे आप 78% soundness में कितना यूज करेंगे 0.78 times of standard consistency दूसरा सवाल, leach atelier apparatus सिर्फ और सिर्फ किसकी वज़े से soundness बताता है, सिर्फ और सिर्फ lime की वज़े से बताता है, lime और magnesia दोनों की वज़े से नहीं बताता है leach atelier apparatus soundness किसकी वज़े से बताएगा सिर्फ और सिर्फ lime की वज़े से next question next question यह है कि यह जो split आएगा वो किसके ज़ादा नहीं होना ची ओर्डिनरी पोर्टलेंट सिमेंट के लिए जो आपने 27 डिगरी पर जो रीडिंग ली थी और उसके बाद आपने उसको 3 गंटे तक बॉयल किया उसके बाद जो रीडिंग ली उसमें 10 mm से ज़ादा का अंतर नहीं आना ची टैन एमेम से ज़ आ रही है या नहीं तो वो autoclave apparatus जिसके अंदर steam pressure का इस्तेमाल किया जाता है autoclave apparatus होता है इसके अंदर यहाँ पर आपका gauge लगा होता है steam से pressure आप उसके उपर apply कर रहे हो यहाँ पर mold जो आप use करते हो वो 25 x 25 x 250 25 x 25 x 250 mm का आप mold यूज करोगे इसके उपर आप क्या लगाओंगे steam का pressure लगाओगे कहां तक लगा देते हैं आप इसको 21 kg per cm2 21 kg per cm2 इतना pressure आप लगाते हैं लगबग 3 गंटे तक आप maintain करके उसको रखते हैं उसके बाद उस mold के अंदर जो expansion आएगा क्या कि हमने autoclave apparatus जिसके अंदर steam से pressure लगा रहे हैं हम जो हमने cement का mold बनाया उस mold के उपर क्या करेंगे आप pressure लगाके रखेंगे 21 kg per cm2 का लगबग 3 गंटे तक तो उसके बाद क्या करेंगे उसका elongation कहे लीजिए या जो उसका expansion है वो observe करेंगे और objective में आपसे पूछा क्या जाएगा autoclave apparatus के थुरू जो expansion आया वो किस से जादा नहीं होना चाहिए तो वो 0.8% से जादा नहीं होना चाहिए याद रहेगा सबको दो question पूछ सकता है पहला lime and magnesia के लिए हम autoclave apparatus यूज करते हैं lime के लिए और magnesia दोनों के लिए दूसरा सवाल expansion जो वो 0.8% से जादा नहीं होना चाहिए तीसरा सवाल कि जो pressure यूज करते हैं वो steam का वो यूज करते हैं 21 kg पर cm2 हम यूज करते हैं समझ में आ रहा है सबको देखो ऐसे नहीं करते हैं कि कितना evaporate हुआ और क्या कुछ हुआ कितना consider करना है वो हम यूज करने और water evaporate देखो कैसे हो जाएगा अगर आप बात करें इसके अंदर water की बात कर रहे हैं कैसे evaporate हो जाएगा glass plates आप यूज कर रहे हैं ना cover कर रहे हैं उसको अच्छे से ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं next compressive strength test उसके बाद आता है compressive test आपको पता है universal testing machine UTM से भी आप कर सकते हैं इसको अगर आपको करना है तो concrete के लिए हम use करते ही है compressive strength test की बात करें तो compression का load लगाना है cement के cube के उपर पहला सवाल जो आप से पूछा जाता है वो सवाल पूछा जाता है कि क्या सिर्फ cement use करते हैं इस compression test को करने के लिए जी नहीं इसके अंदर हम sand का भी इस्तिमाल करेंगे यहाँ पर तो cement और sand use करते हैं किस proportion में use करते हैं 1x3 proportion के अंदर हम cement और sand का इस्तिमाल करते हैं पहला सवाल compression के अंदर जो test use करेंगे cement और scent का proportion 1 is to 3 दूसरा सवाल जो आपसे पूछा जाता है mold का size क्या होता है यह कहलेजे cement का cube लेंगे उसका size क्या होगा तो 7.05 cm क्या size लेंगे 7.05 cm या फिर 70.5 mm का mold लेंगे और यह आपसे objective में सवाल पूछा जाता है size क्या लेंगे यह consider करेंगे engineering services के जो objective questions है या फिर आप यह कह लीजे जब भी आपसे statement वाले सवाल पूछे जाएंगे which of the following statement are correct या फिर assertion reasoning वाले जो सवाल आ जाएंगे उन में एक सवाल ऐसा बनता है इस topic से related compression test से related जो बनता है वो पूछता है कि water कितना लेंगे वो पूछता है आपसे कि water की quantity कितनी consider की जाएगे अगर आप compression test कर रहे हैं तो water की quantity जो हम use करते हैं वो use करते है p by 4 p क्या थी standard consistency के लिए कितना पानी चाहिए divide by 4 plus 3.5 इतना use करेंगे आप p by 4 plus 3.5% इतना आप add कर देंगे यह water आप use करते हैं जब भी आप compression के लिए test कर रहे हैं तो यह point important है यहाँ पर जब भी statement वाले सवाल आएंगे जहाँ पर उनके लिए यह point important रहेगा objective one liner जो आप SSC के अंदर या state के जो आपके exam होते हैं उनमें पूछता है उनके अंदर तो आपको पता ही है 70.5 mm का mold यूज़ करेंगे या 7.05 cm आपको बताना है यहाँ पर उसके बाद compression testing machine या फिर आप universal testing machine इनका आप यूज़ कर सकते हैं OPC 33 grade की अगर cement की बात की जाए तो 28 दिन पर जो strength आती है 33 stands for 33 newton per mm square यही सेम सवाल जो है आपसे SSCJ 2020 में भी पूछा गया 7 days पर जो strength आती है वो 2 third होती है और 3 दिन पर लगबग 50% strength जो है वो आ जाती है यह compression का test हो गया सवालों पर आते हैं पहला सवाल compression का यूज़ करेंगे या फिर आप cement इस्टेंसी है वो उसका divide by 4 plus 3.5 mold का size 70.5 ordinary portland cement 33 grade किये है तो 3 दिन पर 50% strength आज दिन पर आ जाती है 2 third और 28 days पर जो strength है वो हम consider करते हैं 33 newton per mm square अब दूसरे test पर आते हैं strength का जो दूसरा test है वो आता है tensile का test tensile strength अब देको tension को पता करने के लग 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 तरीके होते हैं दो तरीके की tension होती है एक तरीके जैसे अगर हम घरेलू बाशा में देखें एक direct tension होती है ममे बापा कि किसी ने पिता जी आए उन्होंने आपको एक प्यार से तौफा दिया फिर उसके बाद बोला नलायक पड़ता नहीं है कुछ नहीं कर रहा वो direct tension है ठीक है एक होती है indirect tension जो रिष्तेदार देते हैं directly आगे कुछ बोल ने रहे मार ने ले लेकिन ऐसा dialogue बोल देंगे कि tension आ जाएगी सेम तरीके से दो प्रकार से आप tension लगा सकते हो किसी block के उपर एक tension कैसी होगी direct वाली तो इसके उपर तो आपने क्या कर दिया इसको direct पकड़ के खीज दिया direct करके tension लगा दी तो ऐसा जो है बहुत मतलब direct जो है आप test नहीं करते हैं इसके उपर अगर हम बात करें कि cement जो है उसको पकड़ के आप किस तरीके से किस प्रकार से आप test कर सकते हैं उसका proper फिर मतलब पदा नहीं कर पाएंगे उसकी clamping proper नहीं हो पाएगे तो direct test जो है ऐसा तो नहीं possible फिर उसको कैसे किया जाए उसको हम करते हैं bricket की help से यह bricket जो आपको दिखाई दे रहे इस mold के अंदर हम क्या करेंगे cement को डालेंगे ऐसा mold बनाएंगे फिर उसके बाद उसका test करेंगे तो bricket के थुरू करते हैं तो एक तो हो गया कि उसके उपर direct tension लगाना दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि आप इसी के उपर क्या कर दो दो support लो और इन दोनो supports के उपर आप क्या कर दो इसका flexure करवा दो इसको bend करवाओ bend करवाने के बाद यह indirect tension आप लगा रहे है जैसे यह आपके पास कोई beam है इसको bend करवा दिया तो अब यह नीचे वाला जो surface है इसके उपर tension आ रहे है आप अपनी finger को इस तरीके से mode के देखिए यह जो नीचे वाला surface है यह खिच रहा है इसके उपर tension आ रही है यह tension किसके कारण आ लिए flexure के कारण आ रही है तो एक तो direct आप लगा रहे है उसको longitudinal axis के along आप उसके उपर load लगा रहे है pull type का load खींच रहे हैं उसको एक आप क्या करवा रहे है इसके उपर bend कर रहे है इसको बस bend किया आपने तो bend करने के कारण यह नीचे वाला जो fiber है इसके उपर tension आ जाती है तो इसलिए आपको दो शब्द आगे जैसे जैसे क्योंकि आज पहली class है तो मैं यही मान के चल रहा हूँ इस civil engineering के बिल्कुल basic से आप पढ़ रहे है इसलिए मैं आपको यह चीज़े भी बता रहा हूँ तो एक तो यह हो गया कि direct tension लगाना एक तो क्या हो गया direct तरीके से आप tension लगा रहे हैं एक bending के कारण लगा रहे है या जिसको हम technical terms में क्या बोल देते हैं कि flexural या flexor में tension लगा रहे है तो flexural tension bend किया किसी चीज़ को और उसके नीचे वाला जो fiber है या वो fiber जो elongate हो गया जो जिसकी length भढ़ रही है पहले के comparison में उसके उपर क्या आजाएगी flexural tension आजाएगी तो यहाँ पर जो हम tension की बात कर रहे है वो हम coincidension बात कर रहे हैं उसकी length के along हम load लगा रहे हैं length के along हम load लगा रहे हैं तो ऐसे तो possible था नहीं कि आप concrete का cubical component load उसके उपर लगा दो उसके proper clamping नहीं हो पाती तो हम क्या कर रहे हैं bricket का इस्तेमाल कर रहे हैं यह bricket आपको कुछ ऐसा दिखाई दे रहे है खब को समझ में आ रहे है यह समझ में आ रहे है bricket के उपर हम टेस्ट कर रहे हैं ठीक है bricket test हमने किया bricket के उपर आपने हाँ पर इसमें mold लिया mold के इंदर cement जो है वो डाली spatula की मदद से उपर भी और नीचे भी आपने अच्छे से उसको uniformly cement से उसको अच्छे से आपने paste से आपने उसको भर दिया यहाँ पर अब इसके अंदर भी बात आती है दोस्तों की जो cement और sand का जो आप इसमें composition लेते हैं 1 is to 3 रहता है सेम वहाँ जितना यहाँ यह test जो है बाकियों के comparison में cement की quality है cement की quality को फटा फट बता देता है और भेतर तरीके से बताता है यहाँ पर quicker indication होता है अगर कोई defect आएगा तो इसके तरू हमें जल्दी से पता लग जाएगा कि हाँ cement में defect है तो यह test जो है इस तरीके से important role play करता है कि quickly identify हो जाता है cement के अंदर कोई defect है याँ compression test से अगर मान लीजी defect है भी तो इतना अच्छे से identify नहीं हो पाएगा क्योंकि compression में तो हो सकता है कोई impurity उसके अंदर present है वो फिर भी compression में strength दे जाए लेकिन tension में वो नहीं दे पाएगे तो इसलिए ये वाला quicker identification के लिए use होता है water जो हम use करेंगे वो p by 4 plus 3.5 यहाँ पर हम use करते हैं यह होगा p by 5 plus 2.5 यह value होगी p by 5 plus 2.5 यह हम use करते हैं p by 5 plus 2.5 ठीक है p by 5 plus 2.5 होगा बिल्कुल correct करेंगे यह मैंने पीछे से copy paste मार दिया देखते तो मुझे भी याद आगे रिल्क की गलत लिखा है p by 5 plus 2.5 यूज करते हैं p by 5 plus 2.5 और मैंने pdf में भी correct कर दिया p by 5 plus 2.5 इतना आप use करेंगे इसके अंदर p by 5 plus 2.5 उसके बाद strength की value 2 Newton पर mm2 से कम नहीं आनी चीए 3 दिन पर 7 दिन पर 2.5 से कम नहीं आनी चीए 2 and 2.5 यह दो value यह आद रख लिजेगा इससे related assertion reasoning में आपसे सवाल जो हैं वो engineering services में पूछे गए हैं EAST में 4 statements दे दिये कौन सा सही है कौन सा गलत है कौन सा किसको express कर रहा है यह नहीं कर रहा जब तीन statement दिया है which out of the following is correct A only B only A B C A or B and so on ऐसे questions आपको देखने को मिल सकते हैं तो p by 5 plus 2.5 p by 5 plus 2.5 यह PDF में आपको corrected मिल जाएगा अब बात आती है दूस्तों इससे related अगर एक छोटा सा सवाल आपसे और पूछ लिया जाए कि इसकी आप load बताओ यह capacity बताओ ऐसा सा कुछ question अगर आपसे पूछता है तो इस bricket की dimensions की अगर मैं बात करूँ तो dimension यह bricket आपको actual में ऐसा दिखता है यह bricket आपको ऐसा दिख रहा है तो यह जो इसकी height है यह जो इसकी height आपको दिखाई दे रही है वो height कितनी है 25.4 वो height कितनी है 25.4 तो यह वाली dimension मैं mark कर देता हूँ यहां से यह वाली आपको दिखाई दे रही है 25.4 और अगर इस dimension की बात करूँ मैं अगर इस dimension की मैं बात करूँ या यह कह लिए यह top view से अगर आप देखेंगे तो यह dimension आपको कितने दिखाई दे रहे है 25 by 4 तो यह जो cross section है यह सबसे least वाला है सबसे कम वाला cross section है तो इसी पर stress सबसे दादा आना चाहिए तो इस cross section की अगर मैं बात करूँ तो यह cross section area अगर आप observe करेंगे तो यह area आपको कितना दिखाई देगा यह area cross section वाला आपको 25.4 into 25.4 दिखाई देगा और जो भी इसके उपर आप axial tension आप लगा रहे हो जो भी इसके उपर आप load लगा रहे हो वो load आपको पता है तो load upon area से आप उसका strength बता सकते हो या load बता सकते हो कितना वो carry कर सकता है तो failing load upon area आपके पास क्या आजाएगा area कौन सा consider करेंगे यह 2.5 यह 2.5 यह वाला cross section area आपके पास बन रहे है 25.4 25.4 वो हम use कर रहे है 25.4 25.4 यह समझ में आ गया कई बार यह होता है यह draw करके अगर diagram बताते हैं तो समझ नहीं आता है कि क्या हो रहा है तो इससे आपको I hope clearly हो रहा होगा picture से आपको समझ में आ रहा है कि यह वाली जो height है यह height आपको इस diagram में दिखा रखी है यह आपको side से दिखा रखा है बिल्कु side view है इसका तो आप अगर यहां से side से देखेंगे जो blue color वाला component है यह आपको 25.4 दिख रहा है इसकी height 25.4 है top view से आप देखेंगे top view से यह आपको दिखाई दे रहा है तो mid के उपर यहां पर dimension 25.4 तो cross section जो बनेगा 25.4 into 25.4 बनेगा तो आप stress उसका बता सकते हैं कितना stress वो carry कर सकता है या failing load upon अगर आप area कर देंगे तो tensile में उसकी strength आ जाएगे उसके पाद chemical composition test आता है chemical composition test में as it is direct question बनते हैं कि ratio of alumina to iron oxide alumina से iron oxide का जो ratio है वो 0.66 से कम नहीं रहना चाहिए alumina to iron oxide fusion के अंदर ये मदद करते हैं ratio of silica, alumina and iron oxide should not be greater than 1.02 and should not be less than 0.66 या फिर आप ये कह लीजे इस सब को हम बोलते हैं line saturation factor CAO, SO3, SiO2, Al2O3 ये जो आपका calcium oxide, silica और alumina इनके जो proportion है line saturation factor इनको हम बोलते हैं उसकी value 0.66 से लेके 1.02 के बीच में lie करनी चाहिए ये आप से objective में पूछ सकता है specific gravity से related ये point बताने का यहाँ पर मतलब इतना सह है दोस्तो कि leech atelier नाम से हम confused हो जाते हैं कई बार अभी तक तो ऐसा question नहीं है लेकिन आने वाले time में आपको वो confused करवा सकता है कि leech atelier flask is used for और पहला option ही आपको दिखेगा soundness test जो की गलत हो जाएगा leech atelier apparatus की अगर बात की जाए तो वो soundness के लिए हम use करते हैं leech atelier का flask word अगर वो use कर ले flask use कर ले, container use कर ले beaker कुछ भी ऐसा जिसमें पानी आ सकता है, carosine आ सकता है ऐसा कुछ भी use करें तो आपको बोलना है कि वो specific gravity का test होता है तो leech atelier flask का हम इस्तेमाल करते हैं यह flask कुछ ऐसा दिखता है आपको यहाँ पर और इसके उपर यहाँ पे 0-7 एक reading दे रखी होती है 0-7, तो आप क्या करते हैं इसके अंदर carosine भर लेते हैं ऐसा carosine जिसमें water ना हो या तो carosine यूज करेंगे या naptha यूज कर लेते हैं वो आप इसके अंदर fill कर लेंगे quantity of cement आपको पता होगा cement का weight आपको पता होगा कितना quantity of cement ले रहे हैं तो यहां पे आपको 64 gram यूज करने के लिए कहा इस apparatus के अंदर है इस test के अंदर 64 gram और cement आपने लिया उसको आप इसके अंदर डाल दो यहां पे कोई water present नहीं होना चाहिए ताकि react ना करे उसके साथ वो सिर्फ carosine present है उसमें आपने cement add कर दी 64 gram तो weight of the given mass आपको पता है 64 gram अब इसमें volume का rise कितना हैगा आप अच्छे से उसको क्या कर लो थोड़ा अच्छे से मतलब ऐसे भी shake भी नहीं कर देना है बिल्कुल दीरे दीरे उसको ऐसे stir कर दो ताकि कोई भी air bubble जो है वो remove हो जाए अगर आपने जो cement add कि उसके साथ कोई air चली गई वो निकल जाए इसमें तो हलका full का आप उसको tilt करो जिससे की जो भी air हो वो निकल जाए और अब initially जो आपके पास reading थी final जो reading आपके पास आई उनमें कितना difference आया यह आप चेक कर लीजिए कितना volume का rise आया यह आपको पता लग जाएगा तो आपको पता है कि weight कितना आपको पता है volume कितना weight upon volume आपके पास density आ जाएगा divide by density of water कर लीजी specific gravity आ जाएगा तो इतनी कोई लंबी चोड़ी का आनी यहाँ पर नहीं है सिर्फ इतना सा kerosene या naptha यूज करो जिसमें water ना present हो 0-7 वाली जो marking है बहां तक आप उसको fill कर लो उसके बाद इसमें cement डालो cement डालने के बाद हलका फुलका उसको tilt करके air जो है उसको evacuate करवा दो अगर air उसके अंदर cement के साथ air गई कुछ उसमें फिर जो volume का change आया वो observe करो कितना volume का change आया यहीं कि उतना volume of cement है weight upon volume करो तो unit weight आ गया unit weight of anything upon unit weight of water वो आपको बता देता है specific gravity के बारे में तो specific gravity of cement की अगर हम बात करें तो 3.15 है अब specific gravity यहाँ पे हम बात करें अगर किसी भी चीज़ का unit weight का आ जाए unit weight of solid जैसे soil mechanics में बात करेंगे तो solid का particle है उसका unit weight कितना है homogeneous substance की बात हो रही है अब cement आपको actual में दिखाई ऐसे देती है cement जो है वो आपको ऐसे दिख रही है तो सिर्फ एक एक particle की अगर मैं बात करूँ कि इस particle का unit weight कितना है यह इस particle की specific gravity कितनी वो 3.15 के लगबग आती है यह कहले है यह 2.8 से 3.1 के बीच में vary करती है तो into 1000 कर लीजी आपके पास kilogram पर meter cube में आ जाएगा answer तो यह तो किसकी बात हो रही है homogeneous particle की कि सिर्फ और सिमेंट का भी particle है खाली जगा भी नहीं है voids भी नहीं है अगर bulk density की बात की जाए यानि कि उसमें voids बगरा है तो आप कहते हैं वो आती है 1440 kg per meter cube bulk density की बात की जाए तो 1440 आप यूज करते है और अगर आपसे पूछा जाए सिर्फ और सिर्फ सिमेंट के particle का बता हो कि सिर्फ सिमेंट का particle ही particle present है वॉइड भी नहीं present है खाली जगा भी नहीं है वहाँ पर तब आप बोलेंगे 3.15 तो specific gravity पूछे 3.15 density of cement, bulk density of cement आपसे पूछे तो 1440 kg per meter cube आपको बताना है कुछ और महत्वपूर्ण बिंदू है जिनको आपको ध्यान में रखना है magnesia का जो weight है वो 4% से ज़ादा नहीं होना चीए max to max 5% होना चीए 5% से ज़ादा नहीं होना चीए अगर आप cement को burn करते हैं ignite करते हैं 1000 degree Celsius तक 900 से लेके 1000 degree Celsius तक 902, 1000 degree Celsius तक अगर आप cement को burn करते हैं तो burn करने के बाद 4% से ज़ादा उसमें loss नहीं आना चीए उसके अंदर जो weight का loss है वो 4 प्रतिशत से ज़्यादा ना आए वहाँ पर sulfur के content की बात करें तो 2.75% से ज़्यादा sulfur का content जो है वो नहीं present होना चाहिए insoluble ना घुलने वाला जो घुले ना insoluble हो ऐसा residue cement के अंदर 1.5 प्रतिशत से ज़्यादा ना हो यह कुछ और points है जो आपके engineering services में या अलग-अलग exams में आए हुए questions जो है उनके through कुछ points जो है निकाले हुए है कि यह भी questions में पूछ लेता है तो यह भी आप याद रखेंगे उसके बाद दोस्तों बात आती है कि ordinary Portland cement है इसके बारे में questions पूछे गए है कि 33 grade का मतलब क्या है कि इसकी 28 days पर जो इसकी strength है वो आती है 33 newton per mm square 43 grade का मतलब क्या है 28 days पर जो strength है वो 43 newton per mm square आएगी and similarly 53 के लिए भी use करते है इनके code याद रखने की as such requirement नहीं है बस एक बार read कर लेना कहीं को equation दिखे तो आप इसको relate कर सकते है और details में पढ़ना हो इनकी properties को तो आप use कर सकते है लेकिन हमारे काम की जितनी चीज़े है उसके बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो एक question आया नहीं है अभी तक लेकिन पूछ सकता है आने वाले समय में कभी पूछ सकता है कि cement का classification हम फिर से IS code 10262 10262 के तहत ordinary Portland cement को further divide किया गया categorize किया गया उसकी 28 दिन पर जो strength है उसके हिसाब से 28 days पर जो उसकी strength आती है उसके हिसाब से उसको categorize किया गया और उसकी strength जो है वो 32.5 से लेके लगबग 62.5 यहां तक define की गई 32.5 से लेके 62.5 तक define की गई और उसके अंदर A, B, C, D, E, F आपने जो classes है या जो grades है वो बना दी हमारे काम की चीज़ क्या है आपसे सवाल जो है वो क्या पूछ सकता है वो आपसे यह पूछेगा Grade 33 Ordinary Portland cement of grade 33 कौन सी category में लाई करता है आपको दिख रहा है यहां पर strength अगर 32 से लेकर 37 के बीच में है 32.5 से 37.5 के बीच में है तो आपको दिख रहा है grade A में लाई करेगा Similarly अगर आपसे 43 grade पूछा जाए तो वो किस में लाई करेगा C में करेगा अगर आपसे पूछा जाए 53 grade किस grade में लाई करेगा 53 वाली जो cement है 53 Ordinary Portland cement वो E जो आपकी category है उसके अंदर लाई करेगा So 33, 43, 53 जादा जादा ऐसा question आपसे पूछ सकता है Market के अगर हम बात करें दोस्तों तो market के अंदर जो आप यूज करते हैं 43 grade वाली cement जो market में यूज करते हैं 43 grade वाली cement वो generally उसकी strength जो है वो generally D category के अंदर लाई कर जाती है तो यह simple है याद रहेगा सबको कुछ मुश्किल है सच stable label जो है 32.5 से 62.5 याद रख लीजिए यहाँ पे आपको 5-5 का difference दिखाए दे रहा है 5 फिर उसके बाद 5 फिर उसके बाद 5 5-5 and so on 5-5 का difference आ रहा है A, B, C, D, E, F category के अंदर 33 grade अगर आपकी है याद रखना बहुत असान है ऐसे याद रख लेना 33 grade से ही शुरू करना है 33 से थोड़ा सा कम कितना 32.5, 5-5 याद करते जाओ 33 A grade में अगर लाई कर रहा है उसके बाद C के अंदर 43 E के अंदर 53 grade आपका लाई कर रहा है इनकी properties से related questions पूछेगा अब इस table को देखके तो बिल्कुल नहीं घबराना है क्यों? क्योंकि बहुत आसान है याद कर चुके हम बहुत सारी चीज़ें पहले पहली property की बात करते हैं fineness, fineness आप अप अल्रेड़ी पढ़ चुके यह summarized way में है सारी चीज़ें जो हमें confusion हो जाती है 33 grade के लिए कितना होगा 43 के लिए कितना होगा, 53 के लिए कितना होगा उसकी बात कर रहा है fineness की अगर हम बात करें तो fineness blains air permeability जो है method इससे हम यूज़ करते है 33 grade होगा, उसके लिए 2250 2250, 2250 clear? leech atelier apparatus के अंदर हमने बात की थी leech atelier apparatus soundness के लिए test करते है और 10 mm से जादा उसके जो arms है वो split 10 mm से जादा split नहीं आना चाहिए जो arms है वो दूर जाएं वो 10 mm से जादा नहीं जाने चाहिए याद कर लिया, दुबारा याद करने के ज़रूर अदनी same होता है autoclave की हमने बात की थी autoclave apparatus के अंदर 0.8% से जादा expansion नहीं आना चाहिए already याद कर लिया, कोई मेहनत नहीं होई यहाँ कोई मेहनत नहीं होई, आपकी मेहनत इसमें count नहीं होगी उसके बाद initial setting time final setting time, किसकी help से पता करते हैं why kit apparatus की help से मतलब पता करते हैं 30 minute होता है, 10 hours होता है 30 minute, 10 hours, 30 minute, 10 hours कोई मेहनत होई, नहीं होई, नहीं count होगा compression strength test, UTM machine से करते है UTM machine से जो आप करेंगे अब यह values, इसमें मेहनत इसमें भी नहीं लगेगी अगर आपने यह already याद कर लिया 50% strength आजाती है 3 दिन पर 7 days पर आती है 2 3rd strength, 28 days की strength तो हम definitely यह define ही कर रहे है 33, 43, 53, तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए, यह values आपको already याद है, 33, 43, 53 इसका 50% कर लो आप तो यह value आजाएगी 3 days पर इसका 2 3rd कर लो आप तो आपके पास value आजाएगी 7 days की, तो यह table free में याद हो गई है आपकी सारी grades के लिए, तो कोई as such आपको दिक्कत इसमें नहीं आनी चाहिए कोई है तो बता दो जल्दी से फिर आगे बढ़ेंगे जल्दी से बताओ देखो, सब हम अच्छे से detail में ही पढ़ रहे है इससे ज़दा detail की आवशकता नहीं है आप किसी भी exam के लिए पढ़ लीजिए ठीक है, शुरू करें क्योंकि अब last वाले point पढ़ रहे है last वाला थोड़ा सा boring हो जाता है आके लेकिन उससे सवाल पूछते है थोड़ा सा active होके काम करना है आपको ठीक है अभी हम बात करेंगे types of cement की test पगेरा तक तो सब ठीक रहता है चलो types of cement की अगर हम बात करें तो types of cement में सबसे पहली cement आती है rapid hardening cement rapidly hard हो जाना या यह कह लिजी यहाँ पर इसका मतलब है strength से related है, इसका मतलब set होने से मतलब नहीं है rapid hardening cement जो है इसका मतलब है हमारा strength से कितनी जल्दी उसके अंदर strength आ जाती है strength किसकी बज़े से आएगी जितना ज़्यादा particles को तोड़ दोगे cement के particles जितने ज़्यादा छोटे होंगे उतनी ज़्यादा उसके अंदर क्या आ जाएगी strength आ जाएगी तो rapid hardening cement जो है उसके अंदर particles को बहुत छोटे छोटे particles में हमने तोड़ दिया बहुत छोटा कर दिया उनको तो जिससे उनका specific surface area बढ़ गया लगबग 4500 cm2 per gram तक हम consider कर लेते हैं और यह कह लिजिए rapid hardening cement के लिए कम से कम 3250 होना ही चाहिए 3250 से कम नहीं हो ना चाहिए specific surface area और जो हम use करते हैं वो 4500 cm2 per gram generally हम obtain करने की कोशिश करते हैं तो जो clinkers हैं उनकी fine grinding कराओ बहुत छोटे से उनको piece दो initial spend जादा चाहिए तो क्या कर दो C3S को increase कर दो initial spend जादा चाहिए तो जो अच्छे से well burnt clinkers होते हैं जो कि किस में जादा होते हैं C3S में जादा होते हैं Trigalcium silicate में well burnt clinkers होते हैं तो C3S की quantity increase करो C2S जो है जो later strength provide करता है उसको reduce कर दो तो initial strength आपकी बढ़ जाएगी यहाँ पर 3 दिन के उपर जो आपकी rapid hardening cement होती है उसमें 3 दिन पर जो strength आती है वो ordinary portland जो 7 दिन पर देगी वो इसमें 3 दिन पर आ जाती है तो जहाँ पर भी आपको rapid construction करना है जल्दी strength चीए वहाँ पर आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं चाहे आप बात करें pre-fabricated जो construction work है पहले से already ready made जो आप use करते है component उनकी बात करें cold weather concreting cold weather जो होते हैं जहाँ पर temperature बहुत कम होता है ऐसी जगह पर बहुत दिक्कत आती है क्योंकि hydration नहीं हो पाता है cement जो है वो properly react नहीं कर पाती उसकी strength नहीं आपाती जल्दी से जल्दी से strength नहीं आपाएगी तो बहुत दिन तक वो structure ऐसे ही पढ़ा रहेगा या ये कह लिजी है वो strength नहीं attain कर रहा तो जो भी आप shattering यूज़ कर रहे है scaffolding यूज़ कर रहे है उनको आपको लंबे समय तक इस्तिमाल करना पड़ेगा उनका आपका जो cost है वो बढ़ जाएगा वहाँ पर तो ऐसे case में आप rapid hardening cement जो है उसका आप use कर सकते हो ऐसी जगह जहां पर form work आपका है वो जल्दी जल्दी move करवाना है आपके पास limited quantity है उसकी या फिर उसका rent बहुत जादा पड़ रहे है तो ऐसे case में आप rapid hardening cement जो है उसका इस्तेमाल आप कर सकते है जहां पर भी structures की repairing की बात है कि strength जल्दी से चाहिए जल्दी से repair हो जाए कोई बड़ा bridge है उसके अंदर crack आ गया या कोई भी ऐसा आपको construction आपको अगर करना है जहां पर जल्दी से strength चाहिए तो वहाँ पर आप rapid hardening cement का इस्तेमाल कर सकते है extra rapid hardening के अंदर क्या हो जागा यहाँ पर आप use कर देते है calcium chloride का जिसको 2% से जादा हम use नहीं करते है 2% तक हम use करते है बहुत ही जादा finer particles use किया आपने cement के और साथ में calcium chloride not more than 2% आपने इस्तेमाल किया तो वो क्या कर देगा और अच्छे से strength जो अब वो provide कर देगा और इस cement को आपको 20 minute के अंदर सारा काम आपको करना पड़ेगा जैसे ही आप इस cement के अंदर water add कर दिया तो इसको mix करना, transport करना, finishing करना सब कुछ 20 minute के अंदर अंदर आपको provide करना है इस cement has approximately 20 to 25% higher strength जो अगर initial strength की बात करें starting days पर अब बात करें तो लगबग 20 से 25% जादा होगी बहुत लंबे समय के बाद 90 दिन के बाद तो सारी cement जो है वो लगबग उनकी strength जो है वो same ही आ जाएगी next same application होगे इसके जो rapid hardening के थे वो ही extra hardening के होंगे यहाँ पर फिर आती है sulfate resisting cement जो भी sulfate attack होता है जिसके current cement जो है या concrete खराब हो जाती है disintegrate होने शुरू हो जाती है expand करना शुरू हो जाती है तो उससे resist अगर आपको करवाना है तो उससे resisting के लिए आप use करते है sulfate resisting cement objective में सवाल क्या पूछता है सवाल आपके objective के अंदर उसने पूछा 2019 के अंदर इससे 2019 में सवाल उसने क्या पूछा कि sulfate resisting cement के अंदर किस proportion को reduce करते हैं तो it is manufactured by reducing the proportion of C3A C3A को reduce कर देंगे C4AF को भी reduce करेंगे इस तरीके से कि C3A is not greater than 5% and price of C3A plus C4AF should not be greater than 25% तो objective में question क्या पूछा गया sulfate resisting cement बनाने के लिए C3A को reduce करते हैं ठीक है foundation work में हम यूज कर सकते हैं जहाँ पर भी sulfate attack हो सकता है marine structures जो हैं वहाँ पर calcium sulfate या sulfate present रहता है जिससे की cement जो है उसके अंदर जो lime है वो उसके साथ react करेगा lime react करके क्या कर देगा volume increase कर देता है volume increase करने के कारण क्या हो जागा disintegration हो जाता है तो foundation work जहाँ पर भी foundation की बात कर रहे हैं जहाँ पर भी pipelines की बात हो रहे हैं जहाँ पर भी marine structures हैं तो वहाँ पर हम बात करते हैं आपसका इसमाल करते हूं, नेक्स्ट आता है दूस्थो, Super Sulfated Cement, Super Sulfated Cement के अंदर आप Blast Furnice लैग जो है, वो use कर लेते हो, criticism का आप इस्तिमाल कर लेते हो, तो जहाँ जहाँ पर erfolg Например, you can use करते हैं, वहाँ पर आप इसका इस्तिमाल भी कर सकते हो, portland slag cement की आप बात करें तो blast furnace slag का इस्तिमाल करेंगे gypsum जो cement clinker है इन सबको आप add कर देते हैं portland slag cement use की जाती है chloride के against attack जो है उससे बचाने के लिए तो it is used against attack of chlorides and sulfates water tightness property जो है वो इसकी अच्छी होती है portland slag cement की यह भी objective मैं आपसे ESC के इंदर पूछा गया है water tightness property जो है वो क्या होती है अच्छी होती है portland slag cement की quick setting cement से related SSC में सवाल आया कि quick setting cement जो है और इससे related जो है एक दो books के इंदर भी गलत answers दे रखे हैं quick setting cement जो है इसका initial setting time 5 minutes होता है rapid hardening का तो 30 होता है rapid hardening पे चलता है वापस से इनमें जो confusion होती है वो क्या होती है rapid hardening cement कभी-कभी हम confuse कर लेते हैं इसको quick setting cement से तो rapid hardening का मतलब quick setting नहीं है rapid hardening का मतलब है strength जल्दी attain करना quick setting की बात करेंगे तो 5 minutes जो होता है उसका initial setting time होता है quick setting cement का यहाँ पर initial setting time इसका कितना होगा 30 होगा जो rapid hardening होगी उसका 30 होगा सिर्फ और सिर्फ quick setting cement की बात करेंगे तो 5 minute initial setting time final setting time जो है वो 30 minute होगा यहाँ पर जहाँ पर भी repair आपको करना है कोई cracks develop होगई वहाँ पर आपको use करना है इसको grouting operations आपको use करना है यहाँ पर quick setting जल्दी से set होने वाली जो cement है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि आपको यहाँ पर क्या करना है जल्दी जल्दी उसको set करवाना है तो आप क्या कर दो cement जो है उसके अंदर reduce कर दो gypsum को जिपसम को reduce कर दो, जिपसम setting time को बढ़ाता है, setting time को घटाना है तो जिपसम को reduce कर दो, particles की fine grinding करवादो जिनसे उनकी strength बढ़ जाए यहाँ पर ताकि आप उनको grouting operation में, underwater concreting में, कि underwater concreting में अगर आपने quick setting cement use नहीं की, तो जो भी cement आप use करेंगे, जब तक वो set होगी तब तक पानी के साथ दर दर बैह जाएगी, तो आपको चाहिए कि वो जल्दी से जल्दी set हो जाए, तो quick setting cement का use आप in operations के अंदर कर सकते हैं, उसके बाद जहाँ पर भी mask concreting आती है, तो mask concreting का मतलब बहुत ज़्यादा cement use किया आपने, बहुत ज़्यादा cement अगर आपने use की तो व उसको avoid करने के लिए हम low heat cement का use करेंगे, heat सबसे ज़्यादा produce कौन करता है, tricalcium aluminate करता है, आपको पता है, तो tricalcium aluminate को यहाँ पर reduce कर दो, और आप जो सबसे ज़्यादा heat, sorry, सबसे कम heat release करता है, जो dicalcium silicate है, उसका proportion increase कर दो, जो सबसे कम heat release करता है, यनि कि आपके पास dicalcium silicate है, उसको increase कर दो, जो सबसे ज़्यादा heat release करता है, उसको कम कर दो, जो कि है tricalcium aluminate, तो bulk concreteing जहाँ पर भी damp बनाना है, कोई बहुत भी बड़ा mass concreteing होनी है, वहाँ पर आप इसका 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 कर सकते हो, उसके बाद Indian railways में जो sleepers बनते हैं, वो बनते हैं आपके IR C, T40 जो cement है, इसके आपके use होंगे, IR, जो IRS, sleepers के अंदर जो होगा, IRS cement use होगा, जो initial strength जो है जिसकी high रहेगी, तो same initial strength हाई करने के लिए आप C3S का जो percentage है, वो बढ़ा दो, बस ये use करना है, hydrophobic cement की अगर हम बात करें, तो hydrophobic cement जो होती है, उसके अंदर हम use करते हैं, allic या होगा, उसके अंदर जो strength है, उसका loss नहीं आएगा, वो cement खराब नहीं होगी, next आता है आपके पास Portland Pozolana cement, तो Portland Pozolana जो cement है आपके पास, ये क्या करेगा, lime और silica जब react कर रहे हैं यहाँ पर, और water के साथ, तो क्या होगा यहाँ पर, lime यानि की calcium C, silica यानि की S, water H2O यानि की H, तो ये तीनों जब form हो जाते हैं, तो Pozolana जो है, वो Pozolana क्या होता है, अपने आप में, अपने आप में कोई उसकी cementing property नहीं होती है, लेकिन जब ये Pozolana मिल जाता है, cement के साथ, या calcium hydroxide के साथ, तो ये क्या बना देता है, ये एक gel बना देगा, एक cementious paste बना देता है, C-S-H gel नाम से भी हम इसको बोल देता है, C-S-H gel नाम से भी हम इसको बोल देता है, ये form कर देता है, जिसकी cementing property अच्छी होती है, तो Pozolana जो है, वो खुद के अंदर कोई cementing property नहीं होती, वो एक siliceous और alumines compound होता है, silica और alumina उसके अंदर present होता है, लेकिन जब ये calcium hydroxide के सा नहीं कि जो आपका calcium और silica और water और ये सब मिलके जो एक gel बनती है, जो paste बनता है, जो strength में contribution प्रोवाइड करता है, वो इससे form होता है, बहुत सारे फाइदे हैं, जितने भी आपको cement के फाइदे लिखने हैं, वो सारे आप लिख लो, Portland, Pozolana cement के अंदर, इसका heat evolution कम होता है, strength जो अच्छी होती है, जहाँ पर major structure होता है, वहाँ पर इसको use किया जाता है, ये कुछ types of cement थी दोस्तों, और एक आदे और कुछ types होंगे, चोटे मोटे, लेकिन जो major की अगर हम बात करें, तो ये आपके types थे, और masonry cement मैंने आपने बता दी, मैंने बता दी, आपको masonry cement क 90 minutes initial setting time, 24 hours final setting time, और कुछ होता है, तो आप बता दीजिएगा, बाकी mostly जतना जरूरत है, उतना cover कर लिया हमने, शाम को 8 बजे हमारा session जो रहेगा, शाम को 8 बजे, unacademy पर हम पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे unacademy के उपर शाम को 8 बजे, इसी topic है, cement के ही questions हम करेंगे, practice तो आप definitely join कर लीजिएगा, आज का दिन शाम तक का है, आपके पास इसको revise करो, अच्छे से पढ़ लो, जो भी है, PDF आपको थोड़ी से देर में मिल जाएगे, इसको revise कर लो, शाम को इसके question कर लो, topic ready होगे आपका, फिर उसके बाद जब भी दुबारा पढ़ेंगे, तो ज session कैसे लगा, comment करने के लिए आना पड़ेगा, थोड़ा दुबारा, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, अगर कर पाएं तो कर लीजिएगा, नहीं कर पाएं तो कोई बाद नहीं, revise करना जादा important है, unacademy पर subscription offer चल रहा है, SSE exams के तहत, अगर आप SSE का subscription लेना चाहते हैं, तो आपको एक साल के subscription पर दो मन्त का extra subscription मिलेगा, तो आप code यूज कर सकते हैं, संदीब 11, तो 1 year के subscription पर आपको 2 months का extra subscription आपको मिलेगा, if you use the code संदीब 11, और ये आज आज के लिए valid है, ये 13 से लेके 15 तक था, तो ये offer जो है, वो आज आज के लिए और है, अगर आप use करना च चीज़ें करेंगे, वहाँ पर EAC के question करेंगे, कुछ अलग चीज़ें करेंगे, SAC के subscription में, ठीक है, actually दोस्तों ऐसा था कि meetings वगरा भी काफी सारी जिसमें ये था कि EAC category के अंदर अब आप पढ़ाईए, तो वो possible साथ मुझे मतलब इसलिए नहीं लग रहा, क्योंकि अगर category सब्सक्रिप्शन ले रखा है, SAC का, तो उस चक्कर में फिर उनका loss हो जाता है, वो थोड़ा मेरे को ethically सही नहीं लगता, अब इस चकर में ये है कि best से best solution मैं जो मेरी तरफ से कर सकता हूँ, वो ये कर सकता हूँ दोस्तों, और बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिने EAC का आपको हर वीकेंड पर आपको complete test मिलेगा, daily questions की practice मिलेगी, mix test मिलेंगे, subject wise test मिलेंगे, सारे combinations आपको मिल जाएंगे and everything free of cost, अगर advance में पढ़ना है तो आप subscription भी ले सकते हैं या आपके उपर है दोस्तों, तो बस आपते यहीं उमीद है, मैं यह नहीं कहूंगा कि हाँ इस व पढ़ाया जाए उतना cover कर लो, जितना पढ़ाया जाए उतना cover कर लो, उससे जादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इतना कर लेंगे तो definitely success मिल जाएगी, ठीक है, 100% आप अपना दे दीजिए, day one से लग जाएए, आद से लग जाएए, जितना अच्छी शुरुआत करें और उसको आगे consistent बनाए रखेंगे, end में जाके आप उतना ही सुखी रहेंगे, last में जाके तो चीज़ें revise करनी है, बार बार रटना है बस, पढ़ लो, जो चीज़ याद कर रखियो उसको बार बार पढ़ लो, तो वो ऐसे हो जाएगा, जैसे मतलब, बिल्कुल by heart, कुछ चीज़ बोली जाए, कुछ भी formula पुछा जाए, instantly बता पाएंगे, वो चीज़ कब आएगी, जब बार बार revision होगा, और revision बार बार कब कर पाएंगे, जब starting से हमने सब कुछ पढ़ लिया, उसले बस time पर complete करके, और फिर revise कर रहे है, revise कर रहे है, तो उससे आपका confidence built होगा, PDF इसी पर आपको थोड़ी सी देर में यहाँ पर नीचे comment के अंदर pin हो जाएगी, link मिल जाएगा, वहाँ पर आपको PDF मिल जाएगी, और साथ ही साथ में दोस्तों आपको telegram के उपर भी मैं PDF प्रवाइड करूँगा, वहाँ पर आप संदीब जानी नाम से आप सर्च कर सकते ठीक है, और telegram पर जो भी classes होती है, मैं उनके link share कर देता हूँ, कोई notification आता है, कोई भी exam से related, किसे से भी आता है, वहाँ पर instantly provide कर देता हूँ, ठीक है, तो आप लोग अगर video पसंद आए, तो मर्जी है, नहीं, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो पढ़ेगा नहीं, वो है, तो पढ़ो, मजे करने है, तो मजे करो, at a time एक चीज़ करो, मजे करने है, तो उसमें भी 100% कर दो, ठीक है, सब कुछ बुला के वो चीज़ कर लो, enjoy करने है, तो enjoy कर लो, enjoy करने के time पर, जब पढ़ना है, तो पढ़ने के time पर 100% पढ़ाई को दे दो, तो उस चीज़ से क के लिए करनी है किसी और के लिए नहीं करनी है रिष्टदार के लिए नहीं करनी है किसी के ताने की विज़े से नहीं करनी है अपनी जो प्रॉब्लम्स है अपनी जो सिचुएशन है उसके अकॉर्णिंग उसी को देखते हुए उसको बहतर करने के लिए उसके अंदर आप क्य अपने लिए जो सुविदा है वो adopt कर सकते हैं उसके लिए करनी है सब कुछ YouTube पे मिल रहा है सब कुछ free में मिल रहा है तो इसकी value थोड़ी सी पहचान लीजिए और पढ़ाई कर लीजिए मल लगा के Thank you so much मेरा नाम है संदीप और मिलते हैं हमारी next session में आज शाम को 8 बजे उसके बाद YouTube पे कल सुबह 9 बजे फिर से अगले topic के साथ Thank you so much, take care, bye bye Thank you so much Thank you so much Thank you so much